Welcome all to PW UPSC Wala. I am Dr. Mohammad Zia and today we are at Focus Batch. आज दूसरा लेक्चर है हमारा और आज हम बात करने वाले हैं मनी, INFLATION और monetary policy की। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि सर इससे सवाल आते हैं। एक बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, हमारे लिए हर वो टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चंस आते हैं, ख़ास तौर पे वो क्वेश्चंस जो फंडामेंटल नेचर के होते हैं, ख़ास तौर पे वो क्वेश्चंस जो कि फंडामेंटल नेचर के होते हैं। जब हम कहते हैं फंडामेंटल नेचर का क्वेश्चन, मतलब जहाँ पर बेसिक कंसेप्ट्स, जहाँ पर बेसिक कंसेप्ट्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, जहाँ बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। मनी, INFLATION और बैंकिंग, वही एक मनी, INFLATION और monetary policy. आज हम बैंकिंग को डिस्कस नहीं करेंगे, हम मनी, INFLATION और monetary policy को डिस्कस करेंगे। एंड uh, फिर वही टारगेट हमारे वो एस्पिरेंट्स हैं जो बेसिक्स की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहते हैं। मेरी कोशिश ये रहेगी आप लोगों में से उन लोगों को डील करने की, उन लोगों को समझाने की, शायद जो कहीं ना कहीं नॉन इकोनॉमिक बैकग्राउंड से हैं, जिनका जो है, जिन्होंने शायद क्लास नाइन टेंथ के बाद कभी इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ी, and now it is standing in front of them like a giant monster. तो the the no the प्रयास will be कि हम उनको समझाएं। और अगेन जो हमारे <coughs> एस्पिरेंट्स इस चीज़ को समझ रहे हैं और या जो इनको पढ़ रहे हैं, for you this is a good point of revision. तो let us now start the topic money, INFLATION and banking. और एक चीज़ याद रखिएगा, पूरे एग्जाम में UPSC में जब हम जहाँ प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, इस पूरे एग्ज़ाम में, इस पूरे प्रोसेस में सिलेक्शन होना और रैंक आना, इन दोनों में डिफरेंस है। और सिलेक्शन और रैंक का डिफरेंस है ये, सिलेक्शन और रैंक का डिफरेंस है फंडामेंटल्स। जिसके फंडामेंटल्स अच्छे होंगे उसकी रैंक आएगी। ठीक है, आप पढ़ के जो है सिलेक्शन हो सकता है, लेकिन फिर मैं कह रहा हूँ जिसके फंडामेंटल्स अच्छे होंगे उसकी रैंक आएगी। Now let us start with the first three topics that we are going to deal today. The first one in this is money, पैसा। अब समझने की बात यह है कि ये जो मनी की आज हम बात कर रहे हैं ये है क्या? सर कोई कहेगा सर पैसा मोह माया है, कोई कहेगा पैसा ही सर सब कुछ है, कोई कहेगा हाथ का मैल है। लेकिन इकोनॉमी में ये जवाब देने से काम नहीं चलेगा कि ये सब कुछ है या हाथ का मैल है। हाथ का मैल है तो रोज़ धो दिया करो, एज इन डू चैरिटी।
Fine. तो what is money? There are, मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये समझना होगा कि मनी की अपनी कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि मनी इज दिस। बहुत सारे इकोनॉमिस्ट आए हिस्ट्री में जिन्होंने अपने अपने लेवल पे मनी को डिफाइन किया और मनी की एज सच मल्टीपल डेफिनेशंस जो हैं वो आ, निकल के आती हैं। आप आप बुक्स पे, आप आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे, you will find numerous definitions that are that are talking about what is money. So we will see now the most commonly accepted medium of exchange. ये मनी है। Any object which is accepted as a mean of payment, currency, ये मनी है। और anything that satisfied human wants is money, irrespective. Money is what? Anything that satisfied human wants. मनुष्य की जो <clears throat> मांग है उसको जो पूरा करे, उसको पूरा करने का जो काम करता है, that is money. So anything that satisfied human wants is money. That money is not a necessity and it is a facilitator. पैसा, मनी जो है वो कोई नेसेसिटी नहीं है, वो सिर्फ एक फैसिलिटेटर है to reach the needs, to you know fulfill the needs. It is not a necessity, rather it is a facilitator to fulfill these, fulfill the necessities of life. Fine. अब what is, uh, हमने देखा money, money sir it's a it's a medium of exchange. हमने देखा मनी की शुरुआत कहाँ से हुई। मनी की शुरुआत हुई बार्टर सिस्टम से। बार्टर सिस्टम में क्या होता था, एक चीज़ एक चीज़ देंगे, चीज़ के बदले चीज़ लेते थे, सामान के बदले सामान होता था। लेकिन लेटर इसमें बहुत सारे फ्लॉज आने लगे। फ्लॉज ये आने लगे कि ये बार्टर सिस्टम जो है, इसका जो सबसे बड़ा फ्लॉ था वो था डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट का। जब हम कहते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट, इसका मतलब ये है कि मान लीजिए मैं जो है गया गेहूं खरीदने, मेरे पास चावल है, तो अव्वल तो मुझे उस व्यक्ति को ढूंढना पड़ेगा जिसके पास गेहूं हो, और फिर उस व्यक्ति को उसी मात्रा में चावल की आवश्यकता है जो मेरे पास है, उसी क्वालिटी, उसी ग्रेड, उसी क्वांटिटी का चावल मेरे पास है, तब जाके ये ट्रांजैक्शन फुलफिल हो पाएगा। यानी कि बार्टर सिस्टम में फ्लॉ था। बार्टर सिस्टम के बाद हम आते आए, हम जो एवोल्यूशन हुआ वो टोकन करेंसी का हुआ। टोकन करेंसी मतलब पेबल्स को, <clears throat> शेल्स को, नेल्स को, जो भी मिल जाता है उसको उन्होंने क्या किया, लोगों ने जो है इंसान ने उसको टोकन करेंसी की तरह यूज़ करना शुरू किया, क्योंकि ये बार्टर सिस्टम में अब चावल या इनको ले जाने के लिए, इनको ख़रीदने के लिए जो है let's say the transportation was becoming heavy. फिर स्टैंडर्डाइजेशन नहीं था, ग्रेजुअली समाज जो है फिर इवॉल्व हुआ। फिर जो है हमने देखा कि मेटालिक मनी आई। मेटालिक मनी मतलब सिक्के आए, सिक्के चलना शुरू हुए और सिक्के ना सिर्फ इकोनॉमी में बल्कि हिस्ट्री का सब बहुत एक इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाते हैं। सिक्के जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाते हैं हिस्ट्री का भी। तो आ, सिक्के, मेटालिक मनी के बाद क्या इवॉल्व हुआ? मेटालिक मनी के बाद इवॉल्व हुआ पेपर करेंसी। हमारी जेब में आज सबके पास है, पेपर के फॉर्मेट में नोट आने लगे जिसमें वैल्यू थी, जिसका जिसको कैरी करना आसान था, सिक्के कैरी करना ज़रा सा हैवी हो रहा था, तो इंसान ने फिर एवोल्यूशन किया कि अब जो है पेपर करेंसी आएगी। उसके बाद फर्दर एवोल्यूशन हुआ plastic, plastic money, credit card, debit card, ये सारी चीज़ें आ गई। उसके बाद क्या एवोल्यूशन हुआ? उसके बाद एवोल्यूशन हुआ डिजिटल करेंसी का। डिजिटल फॉर्मेट में करेंसी आ गई, आप यूपीआई पेमेंट कर रहे हो, सारी चीज़ें कर रहे हो, बैंक मनी आप जिसे कह रहे हो यहाँ पर। उसके बाद फाइनल एवोल्यूशन, जो लेटेस्ट एवोल्यूशन इसमें है वो है क्रिप्टो करेंसी का। क्रिप्टो पे किसी और वीडियो में बात करेंगे आज, क्योंकि हम as no we are talking about money, so let us stick on to that. So ये एक एवोल्यूशन हुआ है, ग्रेजुअल एवोल्यूशन हुआ है कि कैसे हम बार्टर सिस्टम से क्रिप्टो करेंसी तक का हमने इस पैसे का, इस मनी का जो है हमने सफ़र देखा है। नाउ ये है क्या, ये क्या काम कर रहा है? पहली चीज़, it is a medium of exchange. It is a medium of exchange. इसका मतलब ये है कि जो भी सामान, जो भी हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसमें एक कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। आपको बार्टर सिस्टम की तरह सामान के बदले सामान लेने की जरूरत नहीं है। जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है वो क्या बन गया है, अब मनी बन गया है। It is a measure of value. हम हर चीज की कीमत पैसे में तोलते हैं। मेजर ऑफ वैल्यू ये बता रहा है कि पैसा क्या बता रहा है, मनी क्या बता रहा है कि इस पर्टिकुलर चीज की वैल्यू क्या है, इस पर्टिकुलर चीज की वैल्यू क्या है। आप पूछोगे ये चीज कितने की है, तो उसकी वो ये नहीं बोलेगा कि ये चीज जो है, जैसे अगर for example there is a chair out here and I, I'll go and ask what is uh, what is the value of this chair, they won't say it is good for sitting, it is it is having this much of plastic, it is having this much of fiber. No, they will say the cost of this is let's say 5000 rupees. क्या किया, वैल्यू बताई। सैलरी मिल रही है इंसान को, क्या हो रहा है, वो वैल्यू बता रहा है, वो वैल्यू बता रहा है कि भैया तुम्हारी जो काम है उसकी कीमत इतनी है। स्टोर ऑफ वैल्यू। अब मान लेते हैं ये 2000 रुपए का नोट है, तो क्या 2000 रुपए का मतलब क्या होता है? 2000 रुपए का टेक्निकल मतलब होता है एक एक रुपए के 2000 सिक्के।
अगर हम यहाँ होते, इस दौर में होते जब मेटेलिक मनी ही प्रचलन में थी, <clears throat> तो हम क्या कहते हैं कि भैया हमारा जो स्टोर, हमारा जो, अगर हमें दो हज़ार रुपये चाहिए तो हमें एक एक रुपए के दो हज़ार सिक्के मिलते। अब इसने क्या किया, इसने उन सारे वैल्यू को, उस सारी वैल्यू को इकट्ठा करके एक उसमें रख दिया, एक पेपर में, एक पेपर में जो है उसको स्टोर कर दिया। We are storing values. तो if this is a measure of value, this is a store of value. आप उस पैसे को, आपको दो लाख रुपए ले जाने हैं, आपको जरूरत नहीं है कि आप एक एक रुपए के दो लाख सिक्के ले जाएं। आप क्या करेंगे सर, दो दो हजार के सौ नोट, हमारा काम हो गया, वेरी गुड। तो this is a store of value. Then it act as a standard for deferred payments. Deferred payment मतलब आज सामान हम ले रहे हैं, बाद में हम चुका देंगे। क्या चुका देंगे? जो लोन है वो क्या है? डिफर्ड पेमेंट है। सारा पेमेंट आज नहीं हो रहा है। लोन क्या है? लोन डिफर्ड पेमेंट है। <coughs> लोन क्या है? लोन डेफर्ड पेमेंट है। मींस आज हम सामान लेके आ रहे हैं लेकिन इसका पैसा हम बाद में चुका रहे हैं। डिफर्ड पेमेंट, आज सामान लिया उसको बाद में हम चुकाएंगे। तो फंक्शंस, मनी सिर्फ स्टोर नहीं कर रहा है या सिर्फ वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज नहीं है, वो दूसरे भी फंक्शंस जो है वो, अ, उसके हैं, दूसरे भी फंक्शंस वो, अ, परफॉर्म कर रहा है। And that is one no these. अब सवाल आता है कि सर क्या मैं अपने घर में एक प्रिंटिंग मशीन लगा लेता हूं और I start printing, पैसा है कुछ भी कर सकते हैं। दो टर्म्स आते हैं जो आपको समझना है, एक है आपका फिएट मनी और एक है आपका लीगल टेंडर। बहुत सिमिलर से हैं लेकिन एक फाइन लाइन ऑफ डिफरेंशिएशन है। फिएट मनी का मतलब यह है कि ये it is issued by an authority. अंग्रेज जो इशू कर रहे थे वो भी फिएट मनी था, मुगलों के दौर में सिक्के चल रहे थे वो भी फिएट मनी थे, महाजनपदास के दौर में सिक्के चल रहे थे वो भी फिएट मनी थे। मतलब किसी राजा, किसी मोनार्क, किसी सॉवरेन, किसी गवर्नमेंट, किसी, अ, इंस्टीट्यूशन, लीगलाइज्ड इंस्टीट्यूशन के जरिए जो <clears throat> पैसा इशू हो रहा है हम उसे कह रहे हैं fiat money, which is issued under the command, which, which is issued under the warrant of any institution. It may be a sovereign institution, it may be a government, it may be a raja, it may be a, you know, anyone. कोई भी हो सकता है। जब वो उसे इशू करता है तो क्या होता है? That is fiat money. Legal tender मतलब इस करेंसी की ये बात करता है लीगल वैलिडिटी की। ये किसकी बात करता है? लीगल वैलिडिटी की। लीगल वैलिडिटी का मतलब ये है कि सारे ट्रांजैक्शन जो इसमें हो रहे हैं, जो भी ट्रांजैक्शन हम इसमें करेंगे, they are considered to be legal because they are backed by the government. Issued, so our currency which is issued by RBI, so you'll say, uh, issue कौन कर रहा है? आरबीआई। आज के टाइम पे हमारा नोट है ना, अगर आप अभी if you are watching you can you can take out the currency note that you have. घर पे देख रहे हैं तो मम्मा पापा से ले लो, कोई ऐसी बात नहीं है, बड़े भाई बहन से ले लो, दोस्त से ले लो, जहां बैठे हो, अगर अभी जेब में नहीं है तो निकालो और देखो, दो चीजें लिखी हैं। एक जगह लिखा है, एक एक फेस पे लिखा है RBI, Reserve Bank of India, और दूसरे उस पे लिखा है guaranteed by Government of India, Bharat सरकार द्वारा प्रत्याभूत। एक तरफ लिखा है भारतीय रिजर्व बैंक, दूसरे कोई इशू कर रहा है, उसे कोई इशू कर रहा है। तो the currency note, the currency note that you have is issued by an authority, Reserve Bank of India, which is एक, एक, एक एंटिटी है। और दूसरा लीगल टेंडर का मतलब यह है कि जित इसके इसके तहत जो भी ट्रांजैक्शन हम कर रहे हैं उसे हम लीगल मान रहे हैं, वो लीगल है, ये एक एक कानूनी जो है एक एक वैल्यू है इसकी, और इसका इसको आप डिनाई नहीं कर सकते, no one can deny. Is US dollar is US dollar a fiat money? Yes, because it is issued by someone. But is it a legal tender in India? No. US dollar एक फियाट मनी है क्योंकि उसको किसी गवर्नमेंट ने, किसी अथॉरिटी ने इशू किया है, लेकिन वो यूएस डॉलर इंडिया के अंदर लीगल टेंडर नहीं है। I hope you you are getting the difference. US dollar हाँ फॉरेन एक्सचेंज में रखा हुआ है, सारी चीजें हैं, हम उसको रख रहे हैं, हम उसको मान रहे हैं, वो फियाट मनी है। क्यों? क्योंकि उसको किसी इंस्टीट्यूशन ने, उसको किसी गवर्नमेंट ने, उसको उसको किसी सॉवरेन ने इशू करवाया है, बिल्कुल valid, it is a fiat money. But is it a legal tender in India? No, it is not a legal tender in India. अब लीगल टेंडर की अगर हम बात करें तो यहां पर दो चीजें हैं, एक issued by RBI, second it is guaranteed by Government of India. And if you remember demonetisation, जब <clears throat> 8 नवंबर 2016 को, 16, यस, 8 नवंबर 2016 को प्राइम मिनिस्टर आए और उन्होंने कहा कि अब हज़ार और पाँच सौ रुपए के नोट जो हैं वो लीगल टेंडर नहीं हैं।
This is what he said. If you remember, if you not, you can watch that video again. It's available on YouTube. I don't know where, but होगा। तो what he said कि वो लीगल टेंडर नहीं है, गवर्नमेंट अपनी गारंटी जो है वो वापस ले रही है। लेकिन उसी नोट में आप नीचे की तरफ देखोगे, यहां पर एक छोटा सा स्टेटमेंट लिखा है, I promise to pay the bearer a sum of one thousand rupees. मैं धारक को हजार रुपए अदा करने का वचन देता हूं। तो जब प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि ये लीगल टेंडर नहीं है तो गवर्नमेंट ने अपनी बैकिंग ले ली, लेकिन क्योंकि इसको किसने इशू किया था? आरबीआई ने। आरबीआई ने क्या कहा था कि हम इशू करते वक्त एक प्रॉमिस कर रहे हैं कि ये जो, जो भी इसको होल्ड करेगा उसको इतने, इतनी वैल्यू मिलेगी, इसलिए आरबीआई का प्रॉमिस खत्म नहीं हुआ था, इस वजह से आप उसको बैंक में जाके एक्सचेंज करवा पाए। आरबीआई का प्रॉमिस एग्जिस्ट कर रहा था, वो जिंदा था। जो नहीं था वो गवर्नमेंट की बैकिंग खत्म हो गई थी, वो गारंटी खत्म हो गई थी, इसलिए उसमें ट्रांजैक्शन नहीं वैलिड था, <clears throat> उसमें ट्रांजैक्शन नहीं वैलिड था। लेकिन आप उस नोट को बैंक में जमा करके एक नई उतनी वैल्यू वापस अदा की ना। आपने जब पुराना पाँच सौ रुपए का नोट दिया, आपने जब पाँच पाँच सौ के पुराने नोट दिए, हजार हजार रुपए के पुराने नोट दिए, उसके बदले आपको क्या मिला? नए नोट मिले। तो आरबीआई ने अपना वचन पूरा किया ना, मैं धारक को हजार रुपए अदा करने का वचन देता हूं। तो जब आप हजार रुपए लेके गए तो आपको पांच पांच सौ रुपए के दो नए नोट मिल गए, और ये कहा आरबीआई ने अपना प्रॉमिस पूरा किया। कई लोग उस दौर में कह रहे थे अरे बैंकिंग का था तो आरबीआई ने आना चाहिए था। सर अगर आरबीआई आ जाता और आरबीआई ये कह देता कि हम ये नोट बंद कर रहे हैं, आप समझिए उसकी लीगैलिटी ये थी या उसका इंप्लीकेशन ये होता कि पूरी करेंसी खत्म हो जाती। सिर्फ उसका एक एलिमेंट खत्म किया गया था कि वो जो भारत सरकार लिखा है ना पीछे, भारत सरकार द्वारा प्रत्याभूत, वो चीज खत्म कर दी गई थी, guaranteed by government of India, वो चीज खत्म कर दी गई थी। So this is what fiat money, this is what legal tender is. यही कहा था प्राइम मिनिस्टर ने, I still remember, 500 और 1000 रुपए के नोट अब लीगल टेंडर नहीं है। This is what legal tender is. मतलब भारत सरकार उससे अपनी बैकिंग वापस ले रही है, मतलब भारत सरकार ने अपनी बैकिंग वापस ली। अब मनी सप्लाई की बात करें सर, ये तो समझ में आ गया पैसा क्या है, आरबीआई इशू कर रहा है, भारत सरकार जो है उसे गारंटी दे रही है और ये पैसा सर्कुलेट हो रहा है, लेकिन ये आ कहाँ से रहा है? कोई तो पॉइंट ऑफ सप्लाई होगा। मैं कहूँगा हाँ बढ़िया जो है आरबीआई के पास प्रिंटिंग है, वो उसे इशू कर रहा है, वो उसे चला रहा है। लेकिन आरबीआई, क्या आप में से किसी का आरबीआई में अकाउंट है?
मेरा नहीं है। कमेंट सेक्शन में लिखिएगा आरबीआई में किसका अकाउंट होता है और कौन-कौन एलिजिबल है आरबीआई के साथ अपना अकाउंट होल्ड करने के लिए। Write that in the comment section. खैर, तो अब आरबीआई और हमारे बीच, and that's lay, that's a, this is we the people, we as in we the people of India. अब इन आरबीआई और हमारे बीच का जो लिंक है वो है बैंक, वो है बैंक। हम तो नहीं जा रहे हैं भैया, मतलब मेरा तो नहीं है रिजर्व बैंक में अकाउंट, आपका भी नहीं होगा, भारत सरकार का होता है। और, अ, दो चार एंटिटीज हैं एंटाइटल्ड हैं, वो अपना अकाउंट रख सकते हैं, लेकिन आरबीआई में हमारा अकाउंट नहीं है। और ये पैसे का जो सप्लाई है वो कौन कर रहा है? आरबीआई। अब आरबीआई आपसे डायरेक्ट नहीं कर रहा है, आरबीआई किसके थ्रू कर रहा है? बैंक के through. What is a bank? Bank क्या है? अब आप, और जिस दिन आप इन सवालों के जवाब ढूंढना शुरू कर दोगे ना, बेसिक्स, बैंक क्या है, लीगल टेंडर क्या है, फिएट मनी क्या है, ये डेफिनेशंस, ये कंसेप्ट अगर क्लियर हो गए, ये मानिए आपने आधी जंग जीत ली। अब सिर्फ आपको उनको एक सूत्र में पिरो के एक, एक ऑर्गेनाइज फॉर्म में रखना है। What is a bank? First of all bank sir एक फाइनेंशियल इंटरमीडियरी होता है, क्योंकि देखो इंटरमीडिएट है ना, मेरे और बैंक के बीच में, हमारे और आरबीआई के बीच में कौन इंटरमीडियरी का काम कर रहा है? बैंक। तो bank is a financial intermediary, valid point. तो क्या सारे फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज बैंक है? नहीं, ये एक ऐसा फाइनेंशियल इंटरमीडियरी है जो दो काम एक साथ कर रहा है, बेसिक दो काम एक साथ कर रहा है। One is accepting deposit and second imparting loan. ये दो काम कर रहा है और दोनों एक साथ कर रहा है। पहला क्या, डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रहा है, मैं जा रहा हूं, मैं, मैंने <clears throat> अपना पैसा जो है बैंक में रखा, बैंक ने बोला ठीक है वी आर बिकॉज आई, एंड मैं बैंक में क्यों रख रहा हूँ, मुझे पता है वो आरबीआई उसको कंट्रोल करता है, आरबीआई की बैकिंग है, uh, there is a whole banking system which is involve out here. तो बैंकिंग सिस्टम में इट इज एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, एक्सेप्ट, और उसी डिपॉजिट को पूल करके उसमें से एक हिस्सा किसी को लोन दे रहा है, डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रहा है, लोन फॉरवर्ड कर रहा है, इन दोनों के बीच में जो पैसा कमाया जा रहा है that is rate of interest, that is what is the profit of the bank. Working capital bank का वहीं से निकल के आता है, वो जो बीच की फीस और चार्जेस लेते हैं। अच्छा, इन द मीनवाइल What is rate of interest? Anyone? मतलब I would have been in a class then I would have asked this, but yes, what is rate of interest? Rate of interest is cost of holding money. Rate of interest is cost of holding money. जो पैसा रखा हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्यों? बैंक ने बोला तुम्हें पैसे की जरूरत थी, वैलिड है, हमने तो पैसा बचाया, हमने जो पैसा जो जमा करके रखा हुआ है लोगों से लेके, हम इसको होल्ड कर रहे हैं, इस होल्ड करने का कॉस्ट है। पुराने ज़माने में जो प्राइवेट मनी लेंडर्स होते थे वो बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करते थे। क्यों? क्योंकि वो अप, वो बोलते थे हम अपनी ज़रूरतों को रोक के पैसा रखे हुए हैं ताकि तुम लेने आए हो हम तुम्हें देंगे, लेकिन हम रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? ये उस पैसे को रोक के रखने का, उस पैसे को होल्ड करने का जो कॉस्ट है। हर चीज़ की कीमत है दुनिया में, हर चीज़ की कीमत है। <clears throat> पैसा रखने की भी कीमत है, और वही पैसा रखने की कीमत क्या कहलाती है? रेट ऑफ इंटरेस्ट। वही पैसा रखने की कीमत, कीमत जो है वो ब्याज कहलाती है। तो दिस रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है बैंक चार्ज करता है। तो बैंक क्या है? बैंक एक फाइनेंशियल इंटरमीडियरी है। बैंक एक फाइनेंशियल इंटरमीडियरी है जो कि दो काम एक साथ कर रहा है। अगर दोनों में से एक भी काम कर रहा होगा एक, तो वो कैटेगराइज हो जाता है एनबीएफसी में, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। मतलब अगर आप जब सुनो कि कोई एनबीएफसी है, एनबीएफसी का मतलब यह है कि वो इन दोनों में से कोई एक फंक्शन की उसको परमिशन होगी, या तो वो डिपॉजिट ले रहा होगा या वो लोन दे रहा होगा। बैंक ये दोनों काम एक साथ करता है। अब हम गए, हमने बैंक को डिपॉजिट किया, हमने बैंक में पैसा रखा। अब हमने जो बैंक में पैसा रखा, हमने जो बैंक में क्या करा, डिपॉजिट। तो सर अब एक चीज समझ में आ गई यहां से कि हमारे एक तो जो मनी सप्लाई है उसका सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट जो है, उसकी जो सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है वो है वो बैंक। अब ये बैंक में हो क्या रहा है? बैंक में जो हम डिपॉजिट रख रहे हैं, बैंक में जो हम डिपॉजिट रख रहे हैं वो दो तरीके के, एक कहता कहलाता है टाइम डिपॉजिट, एक कहलाता है डिमांड डिपॉजिट। एक कहलाता है टाइम डिपॉजिट, एक कहलाता है डिमांड डिपॉजिट। टाइम डिपॉजिट का मतलब यह है कि इसके पैसे के निकासी में, इसके पैसे के विड्रॉवल में किस चीज का कौन सा एलिमेंट इन्वॉल्व है, टाइम इन्वॉल्व है। यानी कि मैंने बैंक में पैसा रखा एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए। बेस्ट एग्जाम्पल, फिक्स्ड डिपॉजिट। हम जाते हैं, हमारे पास मान लो एक लाख रुपया है, हम उस एक लाख रुपया को ले जाके बैंक में रखते हैं और बैंक से कहते हैं कि हम इसे फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहे हैं, हम इसे फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहे हैं। फिक्स्ड डिपॉजिट करने का मतलब यह है कि हम इस पैसे को आपके पास एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए रख रहे हैं। अब बैंक बड़ा इंसिस्ट करता है, बैंक कहता है सर एफडी करा लीजिए, बार बार डिपॉजिटर से कहेगा कि एफडी पे ये इंटरेस्ट मिल रहा है, ये बेनिफिट मिल रहा है, ये इंटरेस्ट मिल रहा है। वो बार बार कहता है। वो इसलिए कहता है क्योंकि यहाँ उसको एक चीज़ पता है कि ये पैसा जो ये रखा हुआ है, ये जो फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा रखा हुआ है, ये एक पर्टिकुलर टाइम तक के लिए मेरे पास है, अब मैं इसको फर्दर रोटेट कर सकता हूँ। बैंक यही तो कर रहा है, आपसे पैसा ले रहा है, आपसे पैसा ले रहा है और उसको आगे एज अ लोन फॉरवर्ड कर रहा है। तो बैंक इंसिस्ट करता है कि सर फिक्स्ड डिपॉजिट करिए, लेकिन हम जो करते हैं, जो दूसरा एलिमेंट है वो है डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट का मतलब ये होता है कि जो भी हमारा सेविंग अकाउंट है, मतलब इसके विड्रॉवल में एलिमेंट ऑफ टाइम नहीं है, इसके विड्रॉवल में एलिमेंट ऑफ डिमांड है। रात को दो बजे मैं एटीएम के जरिए एक डिजिटल डिमांड करूंगा बैंक को कि मुझे मेरा पैसा चाहिए, बैंक देगा। डिमांड डिपॉजिट। आप चेकबुक, आप चेक लेके जा रहे हैं, आपने किसी को चेक दिया कि मैं डिमांड करता हूं आपसे कि आप जिसके नाम पे चेक है उसको इतना पैसा दीजिए, बैंक डिनाई नहीं कर सकता इस डिपॉजिट को देने में। This is demand deposit. आप इसको टेन्योर से पहले तोड़ोगे तो वो, वो बैंक बोलेगा कि भाई साहब प्रॉमिस किया था पाँच साल में, पाँच साल तक रखोगे, तीन साल में ले जा रहे हो, पैसा देना पड़ेगा, पेनल्टी देनी पड़ेगी क्योंकि आप अपना प्रॉमिस तोड़ रहे हो। बैंक का नुकसान है। और यहाँ जो भी पैसा, ये तो ये जितना पैसा यहाँ पर जमा होगा that is what is called as bank deposit. उसके अलावा बैंक के पास अदर डिपॉजिट्स भी होते हैं, not not a concern. हमारा जो मेजर कंसर्न है वो टाइम डिपॉजिट और डिमांड डिपॉजिट। तो, तो टाइम डिपॉजिट में क्या आएगा? फिक्स्ड डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट, और इसमें क्या आएगा? सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट। <clears throat> इसमें क्या आएगा? सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट जनरली। तो this is how the bank is accepting deposit. जो बैंक डिपॉजिट हैं वो दो तरीके के हैं, that is our time, majorly demand deposit and time deposit. Other deposits are very minor, so we we are not concern with that. तो अब मुझे ये भी देखना पड़ेगा कि सर ये जो पैसा है, तो मेरे पास दो चीजें हो गई, एक आरबीआई, वहां से पैसा कहाँ आया? बैंक में।
बैंक से पैसा कहाँ आया? We the people. We the people ने पैसा कहाँ रखा? बैंक में। बैंक ने वी द पीपल में से किसी को लोन दिया और ये रोटेशन चलता रहता है। लेकिन इस रोटेशन में हमें एक चीज़ हमेशा पता होनी चाहिए कि what is the quantity of money in the economy, कि पूरे इकोनॉमी में सप्लाई कितना है। ऐसा नहीं है ना कि अनलिमिटेड सप्लाई शुरू कर दिया आरबीआई ने। आरबीआई ऐसा नहीं करेगा। आरबीआई कभी ऐसा नहीं करेगा कि वो अनलिमिटेड सप्लाई शुरू कर दे। उसको हमेशा पता होता है कि कितना पैसा इकोनॉमी में देना है, उसे हमेशा पता होता है कि कितने पैसे को इकोनॉमी में रोटेट करना है, और उसे ये भी पता है कि कितना पैसा बैंक के पास है, उसे ये भी पता है कितना पैसा लोगों के पास है। तो इन सारी चीज़ों को अलग-अलग लेवल पे जो है मेजर किया जाता है, that is M one, M two, M three, M four. Measures of money है, ये एग्रीगेट ऑफ मनी है। मनी एग्रीगेट जनरली ये मेजर्स यूज होते हैं पॉलिसी मेकिंग में, ये मेजर्स यूज होते हैं सप्लाई ऑफ मनी को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा भी जो है नॉट गुड, बहुत कम पैसा भी नॉट गुड। तो वो एक optimum level of money supply maintain करने के लिए, लेकिन अब ये भी तो पता होना चाहिए ना कि वो ऑप्टिमम लेवल होगा क्या, उस ऑप्टिमम लेवल में भी क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए। सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में आने के बाद सुबह का सबसे कठिन काम है गर्म पानी का सही कॉम्बिनेशन क्रिएट करना। ना बहुत ज़्यादा गर्म ना बहुत ज़्यादा ठंडा। और सुबह सुबह दिमाग जो है ना आइंस्टाइन की तरह काम करता है कि ठीक है इतना रोटेट कर लें, इतना कर लें, अभी इतना इतनी ज़रूरत है। मॉर्निंग टाइम में जब गर्म पानी का कॉम्बिनेशन बनाते हैं ये वही है। सर्दियों सर्दियाँ आ गई हैं तो हम ये कर ही रहे हैं। भाई साहब आपको बोलेगा नीचे लिखेगा सर मैं ठंडे पानी से नहाता हूँ, कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि अगर हम बीमार पड़ गए फिर यहाँ जो है दिक्कत हो जाएगी। We have to take a good care of ourselves as well. For you people, honestly, one thing I can tell, it's been, you know, I don't know since when, जब uh, in my college times I was a, मतलब और कई <coughs> सॉफ्ट ड्रिंक्स का बड़ा शौक था, लेकिन जब से पढ़ाना शुरू किया, और ख़ासतौर पे जब ऐसा सीज़न आ जाता है ना गर्मियों के बाद बारिश से, अभी भी कोई कभी-कभी ऑफर कर देगा कि sir have a cold drink, फिर नहीं भैया गला ख़राब हो गया तो ये बच्चे हमारे हैं, इनको इनको पढ़ाने में दिक्कत हो जाएगी। खैर, I was talking about the right combination, I was talking about the right combination and this is a challenge. यही आरबीआई का चैलेंज है कि भैया कितना ज़्यादा सप्लाई करें कि बहुत कम सप्लाई करें। तो हमें तो जब आपको है तो आपके पास आ, आप आप टैप में जो है एक कॉम्बिनेशन क्रिएट करोगे कि अच्छा इधर इतना गर्म फिर इतना ठंडा, और वही चीज़ आरबीआई करता है, अलग अलग मेजर्स रखता है कि कित किस मेजर पे कब नैरो मनी की बात करनी, कब ब्रॉड मनी की बात करनी, वो देखते हैं। तो अब हमने एक चीज़ देखी कि भाई साहब हमारे पास ये जो मॉनेटरी एग्रीगेट है, हमारे पास ये जो मॉनेटरी एग्रीगेट है, इसके हमारे चार पैरामीटर हैं। हमारे पैसे कहाँ हैं, जो भी पैसा हमारी इकोनॉमी के अंदर है, जो भी पैसा हमारी इकोनॉमी के अंदर है वो जो है हमारे चार जगहों पर है। पहला है coins and currency with public. पहला क्या है, पैसा किस फॉर्मेट में है आपके और हमारे पास, जो हमारे पॉकेट्स में है, जो हमारे वॉलेट्स में है, जो हमारे घर के सेफ में रखा हुआ है, वो पैसा that is coins and currency with the public. दूसरा है डिमांड डिपॉजिट विथ बैंक, दूसरा है डिमांड डिपॉजिट विद बैंक, फिर है टाइम डिपॉजिट विद बैंक, और एक और चीज है that is post office deposits. Post office deposit का कंसेप्ट ये है कि, कि जब इंडिया में बैंकिंग पेनिट्रेशन की हम बात करें या फाइनेंशियल इंक्लूजन की जब हम बात करते हैं, जब वो बहुत ज़्यादा नहीं था तो सरकार ने एक स्कीम चलाई कि भैया पोस्ट ऑफिस को जो है पैसे की बचत करने का जो है वो हम बनाएंगे। तो पोस्ट ऑफिस जितने हैं वहाँ पर बचत खाता खुलवा सकते हैं। जो लोग ग्रामीण या ग्रामीण क्षेत्र में होंगे, जो लोग सेमी अर्बन एरिया से आते होंगे, उनको ये चीज़ ज़्यादा पता होगी। अर्बन सेंटर्स में शायद ये अब इतना कॉमन नहीं है, लेकिन हाँ पोस्ट ऑफिस में भी बचत खाता होता है। और एक चीज़, ये पोस्ट ऑफिस का जो बचत खाते का पैसा है ये जाता कहाँ है? ये पोस्ट ऑफिस के बचत खाते का पैसा जाता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया। कौन सा article mention in the comment section? Public accounts of India. तो पोस्ट ऑफिस में जितना पैसा जमा होता है, लेकिन वो पैसा तो है, तो पोस्ट ऑफिस में जितना पैसा जमा हो रहा है, post office is the safest place to keep your money. Yes, क्योंकि यहां ये पोस्ट ऑफिस नहीं है। पॉलिटी में पढ़ रहे होगे अबाउट स्टेट, तो वो जो स्टेट की डेफिनेशन पार्ट थ्री के शुरुआत में दी है, पोस्ट ऑफिस उसको कैटेगरी, उस कैटेगरी में आता है। तो आप कहने को आप पोस्ट ऑफिस में रख रहे हो, लेकिन इसकी गारंटी कौन ले रहा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, स्टेट। तो पोस्ट ऑफिस में पैसा सेफ रहता है। खैर, तो अब हमारे पास ये चार मेजर्स हैं। इस चार मेजर में सर क्या क्या करने, क्या क्या होता है? जब हम M1 की बात करते हैं, हम मेजर वन की बात करते हैं, मेजर वन का मतलब होता है currency, coins and currency with the public.
and demand deposits with bank. Coins and currency with the public and demand deposits with bank. मतलब यहाँ पर डिमांड डिपॉजिट्स का मतलब जो भी हमारा जो भी हमारा सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट में जो पैसा है, that will come here and that is demand deposits with fine. M2, M2, M2 का मतलब है coins and currency with the public, demand deposits with bank, and so M2 means coins and currency with the public, demand deposits with bank and post office. तो M2 is, और अगर मैं यहाँ यहाँ लिखते हैं चलो, तो तो अगर इसको यहीं पर मैं फॉर्मूले के कंटेक्स्ट में लिखूं, <coughs> M1 is equals to coins and currency plus demand deposits with bank, of course. M2 को अगर मैं कहूं M1 plus post office deposit, M2 क्या है? M1 में हम क्या करेंगे? पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट्स ऐड कर देंगे। सर M तो इसमें यहाँ पर क्या यहाँ पर क्या इंक्लूड नहीं करेंगे, इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, यहाँ पर इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, M2 में टाइम डिपॉजिट्स को इंक्लूड नहीं करेंगे। जब हम M3 की बात करते हैं, जब हम M3 की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है coins and currency with the public, demand deposits with bank, time deposits with bank, but it does not include post office deposits. ठीक है, it is not including post office deposit. हम M4 की जब बात करते हैं तो हम सब कुछ कंसिडर करेंगे, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी। फाइन। तो this is what measures are. इन सब में, इन सब में जो सबसे ज्यादा होगा इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी, सबसे ज्यादा क्वांटिटी किसकी होगी, यहां पर वैसा लिख लेते, सबसे ज्यादा क्वांटिटी किसकी होगी, M4 की। M4 से कम क्वांटिटी किसकी होगी, M3 की। M3 से कम क्या होगा, M2, और सबसे कम क्या होगा, M1।
फाइन। अगर हम लिक्विडिटी की बात करें, लिक्विडिटी का मतलब होता है, लिक्विडिटी वो फिनोमिना होता है कि कोई भी एसेट या कोई भी मेजर कितना जल्दी कैश में कन्वर्ट हो सकता है, उसे हम लिक्विडिटी कहते हैं। जैसे सोने की लिक्विडिटी ज़्यादा है, ज़मीन की लिक्विडिटी कम है। सोना ही जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाएगा, ज़मीन को कैश में कन्वर्ट होने में समय लगेगा। तो सोने की लिक्विडिटी क्या है? सोने की लिक्विडिटी ज़्यादा है, ज़मीन की लिक्विडिटी कम है। आप इसमें देखोगे या आप, और सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी किसकी? सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी पैसे की खुद की। लेकिन अगर हम यहां पर लिक्विडिटी देखें तो सबसे रेडिली अवेलेबल क्या है? ये, तो सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी होगी इसकी, उससे कम लिक्विड होगा ये M2, M2 से कम M3 और सबसे कम M4। Done, done and dusted. यही है जो है M1, M2, M3, M4। इसको फॉर्मूले के फॉर्म में लिखना चाहो लिख लो। तो M3 क्या हो जाएगा? M1 plus, uh, sorry, this will be M1 will be, uh, M3 will be M1 plus time deposit, M4, M4, M4 क्या हो जाएगा? M3 plus post office. Simple, आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है। ये सिंपलर फॉर्मेट में इधर मेंशन्ड है, that's it, no need to go beyond this. वहां पर ये क्वांटिटी है, ये लिक्विडिटी है। क्वांटिटी जो है वो इंक्रीज हो रही है ग्रेजुअली, लेकिन लिक्विडिटी क्या हो रही है? डिक्रीज हो रही है। क्वांटिटी इंक्रीज हो रही है, लिक्विडिटी डिक्रीज हो रही है when we move from M1 to M4, when we move from M1 to M4। जब हम M1 से लेके M4 की तरफ जाएंगे तो ये, अ, जो, जो है, अ, लिक्विडिटी और क्वांटिटी इस तरीके से रिलेट करेगा। अगर आपको ये टेबल आता है, अगर आपको ये चार्ट समझ में आ गया, आप मॉनेटरी एग्रीगेट का कोई भी सवाल कर सकते हो। What you need is just to understand this, simple, ज़्यादा सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। ये अगर आपको समझ में आ गया है, आप मॉनेटरी एग्रीगेट का कोई भी सवाल सॉल्व कर लोगे। यस, कोई भी। <clears throat> नाउ तो क्या सर आरबीआई यहाँ पर ऐसे ही मनी सप्लाई कर देता है? इसमें आरबीआई कुछ भी पैसा यहाँ पर इंजेक्ट कर देगा, कोई भी प्रिंटिंग करेंसी जो है शुरू कर देगा और पैसा प्रिंट होना शुरू हो जाएगा? ऐसा नहीं है। आरबीआई जो है हमारे यहाँ अब क्या सिस्टम है, आरबीआई जो आपने एक जनरल पार्लेंस में लोग कहते हैं, आप कॉमन लेमन लैंग्वेज में कहें तो आरबीआई पहले क्या करेगा, आरबीआई पहले पैसा रखेगा, आरबीआई पहले लोग जो कहते हैं कि सोना रखता है और सोने के अगेंस्ट। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि क्या हो रहा है, बैंक अकाउंट्स है, बैंक अकाउंट्स में आप का पैसा रखा हुआ है, आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड एक चेकबुक होगी जिससे आप चेक लिखते हो। अगर चेकबुक है, आप अपनी चेकबुक में कितना अमाउंट फिल कर सकते हो? आप कहोगे सर इनफाइनाइट। नहीं, आप अपनी चेकबुक में उतना ही अमाउंट फिल कर पाओगे या आपके पास सिर्फ उतना अमाउंट फिल करने की लीगल कैपेसिटी है जितना पैसा आपके बैंक अकाउंट में है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक चेक लिख रहे हो और यहां आपने अमाउंट फिल कर दिया, मान लो वन लाख रुपीज। ये वन लाख रुपीज लिखने की पावर आपको कहां से मिली? क्योंकि आपने वो, वो वन लाख रुपीज अपने बैंक अकाउंट में जमा करा हुआ है। आपने जो वन लाख रुपीज उस बैंक अकाउंट में जमा किया हुआ है, वही आपको वो पावर दे रहा है कि आप ये चेक लिख सकते हो। इसे ज्यादा लिखोगे तो क्राइम हो जाएगा, बाउंस, चेक बाउंस जो है वो ऑफेंस हो जाता है। वैसे ही आरबीआई जब आपको एक नोट लिख के दे रहा है कि I promise to pay the bearer, आप भी तो चेक में यही लिख रहे हो, please pay someone X Y Z. RBI क्या कह रहा है? I promise to pay the bearer a sum of five hundred rupees. Valid. उसके पास ही पावर कहां से आई लिखने की? ये पांच सौ रुपए लिखने की पावर कहां से आई? वो यहां से आई, उस रिजर्व से आई, उस एसेट से आई जिसको उसने रखा हुआ है अपने पास, उसके अगेंस्ट करेंसी इशू दी। आरबीआई जैसे अगर हम, जैसे हमारा चेक बाउंस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, आपकी पर्सनल इकोनॉमी कोलैप्स हो जाएगी। ऐसे ही अगर आरबीआई या कोई भी सेंट्रल बैंक किसी भी कंट्री का उसके एसेट्स से ज़्यादा करेंसी या उस एसेट की बैकिंग से ज़्यादा करेंसी अगर इशू कर देगा तो इकोनॉमी में जो है INFLATION आ जाएगा, इकोनॉमी में जो है पैसे की वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। जैसे अगर आपने अपनी अकाउंट में जो पैसा रखा है उससे ज़्यादा अगर चेक की वैल्यू फिल कर दी है, आपने उससे ज़्यादा अगर चेक की वैल्यू फिल कर दी तो उस चेक की कोई वैल्यू बची? बियरर बोलेगा भैया कोर्ट में मिलते हैं, कोई वैल्यू नहीं बची।
ऐसे ही आरबीआई भी जो पैसा इशू कर रहा है उसके अगेंस्ट कुछ उसके पास है। वो क्या है? वो गोल्ड है, वो फॉरेन सिक्योरिटीज है, वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है। फाइन। पहले क्या था? पहले प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंट, प्रोपोर्शनल रिजर्व सिस्टम था। प्रोपोर्शनल रिजर्व सिस्टम था, मतलब जितना पैसा रखा है उतना ही इशू होता था। लेकिन अब we have a minimum reserve system which is called as MRS. RBI has to maintain reserve of at least 200 crores in the form of gold and foreign securities. Out of this, 115 crores should be maintained in terms of gold. इसके against RBI can print unlimited currency against the backing of gold, foreign securities and securities of government. RBI कर सकता है। अब पहले प्रोपोर्शनेट था, अब हमने कहा कि मिनिमम इतना अकाउंट होना चाहिए। जैसे कई बार होता है कि पैसा आने वाला है, अभी पैसा आया नहीं, ठीक है, मिनिमम इतना पैसा है तो अभी आप चेक इशू कर दो, दो महीने दो, दो हफ्ते बाद लगा लेना, we will use that. तो earlier there was a proportional proportional reserve system. I don't know why your polity is stuck in my mind. President का election, proportional representation system by means of single transferable vote. खैर, मतलब ओवरऑल आरबीआई और भी चीजें रखता है, गवर्नमेंट जो कॉइन्स इशू करती है। अब हाँ, एक और चीज रह गई, कॉइन्स और एक रुपए का नोट, जितने सिक्के दिखते हैं आपको बाजार में, जितना सिक्का जो है सर्कुलेशन में है, कौन सा जो कॉइनेज एक्ट के तहत सोने का सिक्का आरबीआई इशू कर रहा है वो नहीं, इंडियन गोल्ड कॉइन नहीं, जो सिक्का जो चलन में जो लीगल टेंडर है, सारे सिक्के और एक रुपए का नोट भारत सरकार इशू करती है, और उसके अलावा जितने करेंसी नोट्स हैं वो आरबीआई इशू करती है। तो आरबीआई कई बार क्या करती है, भारत सरकार जो सिक्के इशू करती है वो भी रख लेती है अपने रिजर्व में और उसके अगेंस्ट करेंसी इशू कर देती है। <clears throat> आरबीआई ऐसा करता है। तो सारे सिक्के <clears throat> एक्सक्यूज मी, सारे सिक्के और एक रुपए का एक रुपए का जो नोट है वो कौन इशू कर रहा है, वो भारत सरकार इशू कर रही है। आप में से कोई जब फाइनेंस सेक्रेटरी बन जाएगा तो एक रुपए के नोट पे साइन करेगा। Yes, the one rupee note is signed by finance secretary. Finance secretary क्या है, उसकी पोजीशन क्या है, will talk about that in government budgeting, और वो क्या उसका पोजीशन है, for the no information will talk about that in. अब ये हो क्या रहा है, ओके, अब थोड़ा सा टेक्निकल है, I need your patience, I need your full attention out here कि सर ये हो क्या रहा है। मान लो हजार रुपए का आरबीआई ने अब नोट इशू किया, हजार रुपए की जो है उसने रिजर्व रखा, क्योंकि वो उस उस करेंसी का रिजर्व रख रख रहा है, इसलिए उसे रिजर्व बैंक, और ये जो हजार रुपए है इसे हम कहते हैं एम जीरो। एम जीरो का मतलब होता है रिजर्व मनी, या high powered money, reserve money या हाई पावर्ड मनी। अब ये पैसा जो आरबीआई ने कुछ उसके अगेंस्ट रखा, ये हाई पावर क्यों है? क्योंकि इसमें और पैसे को क्रिएट करने की पावर है। ये हाई पावर क्यों है? क्योंकि इसमें इतनी पावर, एक, एक तो हमने क्या नाम दिया, रिजर्व मनी। सर ये रिजर्व मनी इसलिए क्योंकि इसके अगेंस्ट रिजर्व रखा गया है। ये हाई पावर्ड मनी क्यों है? ये हाई पावर्ड मनी इसलिए क्योंकि इसके अंदर पावर है कि ये और पैसे को क्रिएट कर देगा। मान लो, अब आपके पास तो आएगा नहीं, मान लेते हैं ये पैसा जो है, ये जो हाई पावर्ड मनी है जिसके अगेंस्ट आरबीआई ने कोई एसेट रखा और उसे इशू किया, वो बैंक ए के पास आता है और ये बैंक ए के टोटल, इसको एसेट्स नहीं, इसको ओके, ये आरबीआई ने जो हज़ार रुपये दिया ये कहाँ आया? ये बैंक ए के पास आया। बैंकिंग सिस्टम से ही आएगा पैसा, डायरेक्टली तो आ नहीं सकता, आपको तो देगा नहीं आरबीआई की ये लो। तो आरबीआई ने क्या किया, बैंक ए के पास जो है ये पैसा रख दिया या बैंक ए आरबीआई से लेके आया। तो यहां पर बैंक ए के पास डिपॉजिट कितना है? वन थाउजेंड। बैंक ए के पास डिपॉजिट कितना है? वन थाउजेंड। मैं गया बैंक ए के पास कि सर मुझे जो है हज़ार रुपये का लोन चाहिए, मुझे कुछ सामान खरीदना है। बैंक ए के पास गया कि सर मुझे एक हज़ार रुपये का लोन चाहिए, मुझे कुछ सामान खरीदना है। बैंक ए ने बोला देखो हज़ार रुपये तो नहीं देंगे। बैंक बड़े वो होते हैं, बैंक कभी भी आपको पूरा पैसा नहीं देते। बैंक ने कहा कि नहीं हमारे पास जो है वो प्रॉब्लम है, हम आपको पूरा पैसा नहीं दे सकते हैं, हम आपको लोन दे सकते हैं नौ सौ रुपये तक का। हम आपको कितना लोन दे सकते हैं? हम आपको लोन दे सकते हैं नौ सौ रुपये तक का। मैंने बोला ठीक है। तो बैंक के पास रिजर्व कितना हो गया? बैंक के पास रिजर्व में पैसा रखा हुआ है सौ रुपये। अब मैं गया, मैंने इस नौ सौ रुपये का सामान ख़रीदा और मैंने कर दिया यूपीआई से एक पेमेंट, और वो जो यूपीआई का पेमेंट हुआ उस उस शॉपकीपर का, उस रिटेलर का बैंक अकाउंट जो था, मान लेते हैं वो बैंक सी में था, बैंक बी में था, सॉरी बैंक बी में था, मान लेते हैं उसका अकाउंट, मैंने एक यूपीआई पेमेंट किया और वो जो दुकानदार था उसका अकाउंट कहाँ था, उसका अकाउंट था बैंक बी में। तो ये नौ सौ रुपये इसके पास आ गए बैंक बी के पास।
ठीक, आप में से कोई गया बैंक बी के पास कि सर हमें लोन चाहिए, कितना? नौ सौ रुपये का। बैंक ने कहा नहीं, हम टेन परसेंट रूल फॉलो करेंगे, हम आपको पूरा नहीं देंगे, हम आपको सिर्फ आठ सौ दस रुपये दे सकते हैं, नाइन्टी रुपीज़ जो है हम डिपॉजिट में रखेंगे। आप मान गए कि ठीक है कोई बात नहीं, नाइन्टी परसेंट लोन मिल रहा है। आपने भी वही काम किया, आप गए, आपने इससे सामान खरीदा, आपने जिससे सामान खरीदा मान लीजिए उसका अकाउंट बैंक सी में था, तो ये पैसा जो है बैंक सी में डिपॉजिट हो गया, पूरे का सामान खरीद लिया। फिर कोई और गया बैंक सी के पास कि सर हमें लोन चाहिए, कितना? मान लो उसने आठ सौ दस रुपये का लोन मांगा, उसने बोला नहीं हम टेन परसेंट रूल फॉलो करेंगे, हम आपको सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का लोन देंगे और एट्टी वन रुपीज़ हम डिपॉजिट में रखेंगे, and this cycle will go on. कब तक? अब सवाल है कि क्या सर ये जो साइकिल है ये चलता रहेगा? ये चलता रहेगा। देखो हो क्या रहा है, क्यों मैंने कहा हाई पावर मनी है, हज़ार रुपए इशू किए थे, अब वो हज़ार रुपए इस तीसरी साइकिल तक कितना होगा, nineteen hundred, nineteen hundred plus eight hundred, that is seven, twenty seven hundred ten rupees हो गए। ये तो इसका है ना, ये तो इसका जमा है दुकानदार का, ये तो इस दुकानदार का जमा है, जब चाहे निकाल लेगा, उसमें से लोन दिया, वो तो बैंक उसे रोटेट कर रहा है। ये क्यों? क्योंकि it is, this is called money creation, this is called money creation. <clears throat> Fine, so this process, is this cycle infinite? क्या सर ये चलती रहेगी? नहीं, ये रुकेगी। ये तब रुकेगी जब ये जो रिजर्व का टोटल है, ये जो रिजर्व का टोटल है ये हो जाएगा वन थाउजेंड। मतलब यहाँ hundred plus ninety plus eighty one फिर सेवेंटी टू पॉइंट नाइन करते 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 बहुत सारी साइकिल्स चलेंगी। और कब तक? जब तक ये टोटल एम जीरो के बराबर ना हो जाए। कब तक? जब तक ये वाले कॉलम का टोटल इसके बराबर ना हो जाए, एम जीरो के बराबर ना हो जाए, ये साइकिल चलती रहेगी। मतलब, और ये क्या है? ये आपका रिजर्व है, ये आपका आर है, ये ही रिजर्व तय करेगा कि कितनी साइकिल होगी। इसी रिजर्व के बेसिस पे आरबीआई ये तय करेगा कि हमें कितना पैसा इशू करना है। क्यों? क्योंकि अगर करें कितनी करेंसी इशू करनी है टोटल है, अगर ये टेन थाउजेंड होगा तो ये नाइन थाउजेंड हो जाएगा, वन थाउजेंड, और ये कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड। सिंपल। ये साइकिल चलती रहेगी कब तक? जब तक the total of R is equals to M zero. जिस पॉइंट पर ये दोनों इक्वल होगा ये साइकिल रुक जाएगी, उतना ही चल पाएगा।
इसे कहते हैं मनी क्रिएशन। और यहीं से कंसेप्ट आता है, यहीं से कंसेप्ट आता है मनी मल्टीप्लायर का, यहीं से कंसेप्ट आता है मनी मल्टीप्लायर का। यहाँ पे हमारा आर है, आर कितना मान लीजिए हमारा टेन परसेंट, आर कितना, अब सॉरी आर कितना है हमारा, रिजर्व कितना है टेन परसेंट, ये मैंडेटरी है मान लो सबके लिए। तो अगर आर टेन परसेंट है तो यह मनी मल्टीप्लायर, मनी मल्टीप्लायर भी वन बाय आर, यानी कि <clears throat> टेन परसेंट, दैट इज वन बाय, तो अगर आपका रिजर्व, तो आपका मनी मल्टीप्लायर कितना हो जाएगा टेन एक्स। दस परसेंट यहाँ रोका, वन बाय आर किया, दस परसेंट है ध्यान रखिएगा, तो percent is no ten by hundred, तो वन बाय आर किया तो आपको ये this is what is one by ten percent, one by ten percent is one by ten upon hundred, तो ये कितना हो जाएगा one by ten, that is ten x. Fine. अगर मान लेते हैं आपका आ, आपका जो है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, मतलब टेन एक्स का मतलब ये है कि जो हाई पावर्ड मनी है, जो एम जीरो है, उसको जब मार्केट में रिलीज करेंगे तो वो अपनी टेन एक्स मनी क्रिएट करेगा। मान लो ये रिजर्व रेशियो जो है पच्चीस है, ट्वेंटी फाइव है, तो one by twenty five into hundred four x, ये कितना क्रिएट करेगा, चार गुना। मतलब रिजर्व रेशियो जितना कम होगा मनी मल्टीप्लायर उतना ज्यादा होगा। रिजर्व रेशियो जितना कम होगा मनी मल्टीप्लायर उतना ज्यादा होगा। फाइन। तो this is the concept of credit creation. यहीं पर एक टर्म और आ जाता है बिफोर INFLATION, यहीं पर एक टर्म और आ जाता है and that is called velocity of money. That is called velocity of money. Velocity of money क्या होता है? मान लीजिए मैंने सुबह जाके मैं दूध, ब्रेड और अंडा खरीदा, मैंने मैंने अपने घर के पास की दुकान से दूध, ब्रेड और अंडा खरीदा, मैंने उसको सौ रुपये दिए। <clears throat> ठीक है, उस सौ रुपये से इन द मीन वाइल क्या हुआ, उसके पास कोई उसका मान लो सप्लायर आ गया, वो दुकान, मैंने सौ, वो सौ रुपये का नोट किसे दिया, वो दुकानदार को दिया। उस दुकानदार ने क्या किया, उस सौ रुपये का नोट से वो गया, आ, उसने बोला चलो आओ भूख लग रही है, वो सौ रुपये का नोट उसने किसे दे दिया, उसने छोले भटूरे वाले को दे दिया कि भैया छोले, छोले भटूरे के पास, क्योंकि उसका होटल था तो उसके पास एक दूध वाला आया <clears throat> दूध सप्लाई करने, उसने बोला भैया ये तुम्हारा आज का सौ रुपया है, ठीक, वही सौ रुपये, वो सौ रुपये उस होटल वाले ने उस दूध वाले को दे दिए। उस दूध वाले ने क्या किया, उस घर जाने से पहले उसने सोचा सब्जी भाजी ले लूँ, उसने वो सौ रुपये का नोट उठाया और सब्जी वाले को दे दिया। सब्जी वाले ने सोचा कि सब्जी वाले ने अपनी सब्जी बेची, घर के लिए जो है राशन ले लूँ, तो वो राशन की दुकान पे गया, वो सौ रुपये का नोट उसने राशन वाले को दिया, उस राशन वाले ने उसको किसी और को दे दिया। क्या हो रहा है? एक ही सौ रुपये, एक ही करेंसी नोट है, but it is changing its hand. Velocity of money ये बताता है कि कितनी बार, कितनी बार एक currency note will change the hands. अगर इट्स लाइक ट्रैफिक, अब आप अब समझो वेलोसिटी ऑफ मनी ज्यादा कब होगा और वेलोसिटी ऑफ मनी कम कब होगा। आप सड़क पे गाड़ी चला रहे हो, आपकी गाड़ी की वेलोसिटी ज्यादा कब होगी? जब सड़क पे कम गाड़ियां होंगी या सड़क पे ज्यादा गाड़ियां होंगी? तो सड़क पे कम गाड़ियां होंगी। तो वेलोसिटी ऑफ मनी ज्यादा कब होगी? मतलब कितनी बार, जब लोगों के पास पैसा कम होगा तभी तो वही नोट ज्यादा चेंज करेगा एक हैंड। अगर लोगों के पास पैसा होगा तो वो जो फ्लो है वो रुक जाएगा, जरूरी नहीं वही नोट हो, वो कोई और भी उसके पास दूसरा होगा तो वो दूसरा दे देगा। तो हम जब गाड़ी गाड़ी चला रहे होते हैं सड़क पे, तो सड़क पे जब कम गाड़ियां होती है तो वेलोसिटी ज्यादा हो जाती है। तो वेलोसिटी ऑफ मनी ज्यादा कब होगी? जब मनी सप्लाई कम होगा। आप गाड़ी सड़क पर चलाओगे, ज्यादा गाड़ियां होंगी तो आप तेज गाड़ी नहीं चला पाओगे ना, ट्रैफिक जाम में फंस जाओगे। मतलब जब मनी सप्लाई बहुत ज्यादा होगा तो वेलोसिटी ऑफ मनी कम होगा। So money multiplier, credit creation, velocity of money, done, fine. अब बात करते हैं इन भाई साहब की जिनका नाम है INFLATION। बड़ी खतरनाक चीज है और बड़ी यूनिक सी चीज। <coughs> INFLATION जिसे हिंदी में मुद्रास्फीति कहते हैं, इसमें होता यह है, और अगर बहुत आम जबान में मैं इसको समझा दूं तो दिस इज योर महंगाई। भैया हिंदी वाले ज़रा सा, मैं हिंदी में लिखता ही नहीं हूँ, मात्रा की गलती हो जाएगी तो तुम कंसेप्ट छोड़ के मात्राओं पे चले जाओगे कि सर हिंदी नहीं आ रही। महंगाई, आम जबान में कहें महंगाई। अब क्या ये महंगाई, सर वैसे कोई कह देगा जैसे हमारे घर के पास हर फ्राइडे को जो है एक बाजार लगता है सब्जी का, मैं जा नहीं पाता हूँ तो wife will go and wife कभी कभी आके कहती है बताओ सब्जी कितनी महंगी हो गई, पिछले हफ्ते इतनी की थी अभी इतने की हो गई। तो क्या मैं इसे INFLATION कह दूँ? एक हफ्ते में उसने सब्जी का जो है वो सब्जी के प्राइस में डिफरेंस बताया, कहा कि बढ़ गई, मैं इसे INFLATION कह सकता हूँ। या अब तो पेट्रोल में डायनेमिक प्राइसिंग है, पेट्रोल में अगर डायनेमिक प्राइसिंग है तो क्या जो रोज़ पेट्रोल का भाव मान लो रोज़ दस पैसे बढ़ रहा है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि क्या INFLATION है, क्या ये महंगाई है? महंगाई इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इसलिए है, INFLATION इतना इंपॉर्टेंट या मुद्रास्फीति इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये आपकी वैल्यू ऑफ मनी या परचेजिंग पावर को कम कर देता है। ये क्या करता है? ये आपकी परचेजिंग पावर को कम कर देता है। तो क्या जो रोज रोज चेंज हो रहा है, जो हम आम जबान में कह देते हैं कि सर ये महंगाई है, महंगाई है, क्या वो INFLATION है? नहीं। INFLATION की डेफिनेशन में या INFLATION के कंसेप्ट में सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है ये INFLATION. There is a general rise in price level. INFLATION, general rise in price level over a period of time. अगर आप उसे over a period of time नहीं कह रहे हो तो वो INFLATION नहीं है। हम रोज रोज पेट्रोल, मतलब कल, अ, पेट्रोल का भाव मान लो 96 रुपीस था, आज वो 97 हो गया, तो मैं नहीं कहूँगा कि पेट्रोल में INFLATION आ गया। हाँ, एक साल पहले पेट्रोल का प्राइस 80 था, आज 96 है, मैं कहूँगा पेट्रोल में INFLATION over a period of time, over a period of time, that is what is INFLATION. Right. अब सर ये क्यों आप इसकी इतनी बात क्यों कर रहे हो? ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बहुत सारे रीजंस हैं। ये महंगाई क्यों होती है? अब सवाल है why this INFLATION is important, why this INFLATION is important to understand, क्योंकि इस, इसके बहुत सारे रीजंस हैं, इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, यहाँ पर नॉर्मल डिमांड और सप्लाई की चीज़, डिमांड और सप्लाई का प्रिंसिपल काम करेगा। फाइन, जैसे जैसे यू नो डिमांड बढ़ती जाएगी प्राइस बढ़ता जाएगा, सप्लाई जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, ज़्यादा सप्लाई होगी तो प्राइस कम हो जाएगा, डिमांड ज़्यादा होगी तो प्राइस जो है वो बढ़ जाएगा। तो ये एक रिलेशन जो है ध्यान रखिएगा before this. Now types of INFLATION की बात करें तो दो मेजर टाइप्स ऑफ INFLATION होते हैं। एक होता है demand pull INFLATION, that is इसको हम कहते हैं ना मांग की वजह से। फाइन, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था एग्रीगेट डिमांड का मतलब फॉर्मूला क्या होता है, C plus I plus G plus X minus M. मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ये भी बताया था कि ये फॉर्मूला जो है मैं मल्टीपल जगह यूज़ करने वाला हूँ और ये आपको यहाँ पर देखो जैसे जैसे आता जाएगा I will keep on telling you that. तो क्या होता है, <clears throat> मान लेते हैं तो डिमांड कैसे कि पूरी इकोनॉमी में जो एग्रीगेट डिमांड है वो क्या है, it is greater than aggregate supply. Economy में क्या है, ओवरऑल जो डिमांड है इकोनॉमी के अंदर वो ज्यादा है किससे, सप्लाई से। डिमांड ज्यादा सप्लाई कम, प्राइसेस विल गो अप।
और जो भी अभी सप्लाई है आउटपुट का, जो भी अभी सप्लाई है वो हम आ, उसको जो है हम वो उसे कंट्रोल नहीं कर पाएगा, वो उसको फुलफिल नहीं कर पाएगा, इसलिए डिमांड क्या हो जाती है, डिमांड बढ़ जाती है। And demand for goods and services exceeds ultimately rise in price. कुछ नहीं हुआ है ना, जो है कोई एक्सटर्नल चेंज है ना कोई टैक्स बढ़ा है, कोई नहीं। यहाँ पर लोग चीज़ की डिमांड क्यों बढ़ रही है, चीज़ों का प्राइस क्यों बढ़ रहा है या INFLATION क्यों आ रहा है, क्योंकि डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई उतनी नहीं है। अभी डिमांड ज़्यादा क्यों हो सकती है, यहाँ पर आप मल्टीपल रीजंस दे सकते हो। एक रीज़न है इंक्रीज सप्लाई ऑफ मनी, एक रीज़न है increased supply of money. When we say increase supply of money, मान लेते हैं सबके अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आ गए, काला धन देश में आता है और सबको डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। सबने क्या किया, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए सबके अकाउंट में आ गए। हमारे समाज में आज के टाइम पे फ़ोन इज़ इम्पॉर्टेंट और हम मान लेते हैं सबको जो है आईफोन लेना है, सबको क्या करना है, सबको आईफोन लेना है, everyone has to get this iPhone. मान लो आईफोन 14, वो क्या 14 प्रो मैक्स जो भी है, अज्यूम कर लेते हैं उसकी वैल्यू जो है एक लाख रुपए है, उसकी वैल्यू जो है वो एक लाख रुपए। अब एप्पल को तो नहीं पता था कि सबके अकाउंट में पंद्रह लाख आएंगे और सब डिमांड कर देंगे, तो एप्पल की तो सप्लाई उतनी की उतनी है, लेकिन डिमांड जो है, क्योंकि अब सबको लगा, सब मान लेते हैं सब जा रहे हैं सबसे पहले आईफोन खरीदने। अब हुआ क्या, मान लो एक लाख रुपए का आईफोन था, अब मैं दुकान पे गया, मेरे साथ चार लोग और चले गए, पांच लोग और चले गए और हम छः सात लोग दुकान पे इकट्ठा होगा और वहाँ पर सिर्फ दो आईफोन बचे। अब पैसा मेरे पास भी है, पैसा बाकियों के पास भी है, सबके पास पैसा आ गया है। मैंने कहा I take this iPhone, वो बोला सर एक लाख रुपए का है। पीछे से कोई बोलेगा, क्योंकि पैसे की वैल्यू नहीं बची, पैसे की वैल्यू कम हो गई है, पीछे से कोई बोलेगा नहीं I am ready to pay one lakh five thousand. उधर से बोलेगा अच्छा तुम, पैसा तो मेरे पास भी है। कोई बोलेगा नहीं वन लाख टेन थाउजेंड। फिर मैं कहूँगा नहीं I am ready to pay one lakh twenty thousand, give me this. अब ये <coughs> एक्सक्यूज मी, अब क्या हो रहा है, पैसे की वैल्यू जो आईफोन है उसका प्राइस बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्या उसके प्रोडक्शन में कोई दिक्कत आई? नहीं। क्या उसका जो है कुछ महंगा हो गया? कुछ भी नहीं हुआ। टैक्स ज़्यादा लग रहा है? नहीं। सिर्फ क्योंकि लोगों के पास ज़्यादा पैसा है इसलिए लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, इसलिए आईफोन जो जो गुड है उसका प्राइस बढ़ रहा है। आप इसको अपने उस पर देख सकते हैं। आप में से जो लोग हॉस्टल में रहे होंगे तो हॉस्टल में जब मंथ के स्टार्टिंग में जब जो है घर वाले पैसे भिजवाते हैं, तो हम जो है बढ़िया शानदार चौड़ में।
आज तुम्हारा भाई सीसीडी में कॉफ़ी पिएगा, पैसे ज़्यादा हैं, सीसीडी में कॉफ़ी पिएगा, और पंद्रह दिन में एट्टी परसेंट आपका मंथली एक्सपेंसेस ख़त्म। फिर वही भाई जो है वो कॉलेज के बाहर की टपरी में कटिंग चाय पी रहा होता है, वो भी बोलेगा भैया पेपर कप वाली दे दो, कुल्हड़ वाली भी ना दो। This is what, this is value of money. क्या आपका टेस्ट और प्रेफरेंस बदला? नहीं। आपकी चॉइसेस बदली? नहीं। आप बदले? नहीं। क्या बदल गया? सिर्फ जो पैसा आपकी जेब में है, जो क्वांटिटी आपकी जेब में है वो बदल गई, तो आपका सब चीज़ बदल गया, आपकी पैसे की वैल्यू। क्योंकि अब पैसा कम है तो उसे बचा कर रखना, आप कौन जाएगा सीसीडी में, में कॉफ़ी पीने? और स्टैंड मतलब थोड़ा सा और किसी महीने ज़्यादा आ गए तो आप तो सीसीडी नहीं, इस बार स्टारबक्स में जाया जाएगा। And this is what happens, this is what happens. क्यों चीज़ें क्यों महँगी हो रही, यहाँ पर डिमांड क्यों बढ़ गई? डिमांड बढ़ने के कुछ भी रीजंस हो सकते हैं। एक रीज़न है इंक्रीज्ड मनी सप्लाई। जब मनी सप्लाई ज़्यादा हो जाता है तो लोग फिर ज़्यादा चीज़ें डिमांड करने लगते हैं, इसलिए INFLATION को कंट्रोल में रखना पड़ता है। एक होता है कॉस्ट पुश INFLATION। अब ये एक रीज़न हो सकता है कि जो when aggregate supply in an economy declines or lower than aggregate demand at full employment level of goods and services. मान लो पेट्रोल का प्राइस बढ़ गया, डीजल का प्राइस बढ़ गया, वेजेस बढ़ गए, मींस इनपुट के एंड पे, कल लास्ट लेक्चर में बताया था ना कॉस्ट क्या होता है, फैक्टर कॉस्ट। अगर उसके किसी फैक्टर कॉस्ट में किसी तरीके का इंक्रीज हो जाएगा, we will call that cost push INFLATION. So demand क्या कर रहा है, प्राइस को उस एंड से खींच रहा है, इसलिए डिमांड पुल INFLATION। कॉस्ट क्या कर रहा है, पीछे की तरफ से प्राइस को बढ़ा रहा है, इसलिए कॉस्ट पुश INFLATION। तो demand pull, cost push INFLATION। Now this is, अब अगर मतलब सर क्या बहुत ज्यादा महँगाई जरूरी है? महँगाई तो नहीं होनी चाहिए, तो क्या बिल्कुल महँगाई नहीं होनी चाहिए? प्राइसेस को कम हो जाना चाहिए। Opposite of INFLATION is deflation. तो क्या डिफ्लेशन आ जाना चाहिए इकोनॉमी के अंदर? क्या डिफ्लेशन अच्छी चीज़ है? नहीं। डिफ्लेशन अच्छा इसलिए नहीं है, डिफ्लेशन अच्छा इसलिए नहीं है क्योंकि मान लो इस साल मैं एक प्रोडक्शन, हमारे, हम एक प्रोड्यूसर हैं, हम ये पेन लास्ट टाइम एग्जांपल लिया था ना, हम एक पेन बना रहे हैं, हमारी पेन की वैल्यू है हज़ार रुपये। INFLATION आ गया, INFLATION कितना आ गया सर? पाँच परसेंट। एक साल में प्राइस जो है वो पाँच परसेंट बढ़ जाएगा, तो अगले साल एक हज़ार पचास रुपये हो जाएगा और ये बढ़ता रहेगा अकॉर्डिंगली, दैट इज़ ओके। तो मैं भी मोटिवेटेड रहूँगा, भैया हाँ चलो थोड़ा बहुत बढ़ रहा है, थोड़ा थोड़ा बहुत बढ़ रहा है तो हम क्या करें, हम इसको बढ़ा लेते हैं। लेकिन आप बोलोगे सर INFLATION आपने कहा अच्छी चीज़ नहीं है, महँगाई नहीं होनी चाहिए, चीज़ें सस्ती होनी चाहिए। मान लो उल्टा हो जाए, इस साल हज़ार रुपए की अगले साल नौ सौ पचास रुपये की हो जाए, फिर उसकी प्राइस जो है अगले साल आठ सौ रुपये पे आ जाए या नौ सौ रुपये पे आ जाए, फिर उसके अगले साल जो है वो आठ सौ तीस रुपये पे आ जाए, तो क्या मैं एज अ प्रोड्यूसर एनकरेज रहूँगा प्रोड्यूस करने के लिए? मैं तो यहाँ थोड़ा थोड़ा सरप्राइज बढ़ रहा है, यहाँ एक हज़ार, फिर ये ग्यारह सौ हो गया मान लो, फिर इलेवन फिफ्टी हो गया, I said fine, that's good, that's good going, let me, I am happy with this. हर साल इतना प्राइस बढ़ जाता है, which is good for me. ये पोजीशन तो मेरे लिए ठीक नहीं है ना, मेरा तो पता चला एक पॉइंट ऐसा आएगा कि मुझे अपनी फैक्ट्री बंद करनी पड़ेगी अगर ये प्राइसेस इतने ज़्यादा कम होने लग जाएंगे तो सस्टेन नहीं कर पाएंगे। इसलिए थोड़ा सा INFLATION ज़रूरी है इकोनॉमी के लिए। जैसे खाने में नमक की क्वांटिटी ज़रूरी है, थोड़ा सा। अब आप बोलोगे सर नमक से जो है खाने में लज्जत बढ़ जाती है, बिल्कुल बढ़ जाती है। तो क्या किया जाए सर, क्या चार पांच चम्मच डाल देते हैं तो खाना खाने लायक नहीं बचेगा, खाना खाने लायक नहीं बचेगा। INFLATION जो है वो आगे बढ़ेगा, मतलब INFLATION is, if it is normal है, ठीक है, नमक भी नॉर्मल है, तो INFLATION, so so INFLATION to economy is like salt to food. बिना नमक के भी खाने में स्वाद नहीं आएगा और बहुत ज़्यादा नमक डाल दोगे तो भी खाना खाने लायक नहीं बचेगा। बिल्कुल INFLATION नहीं होगा तो इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, बहुत ज़्यादा INFLATION होगा तो इकोनॉमी में कुछ नहीं बचेगा। That has to be that optimum level, it has to be that optimum level. Hospital में नर्स को देखा है, जब किसी का ग्लूकोज लेवल गिर जाता है तो नर्स आती है, अच्छा अभी फ्लूइड की ज़रूरत ज़्यादा है, इंक्रीज it. कहेगा अच्छा नहीं अभी ज़रूरत कम है, तो वो नॉब होती है ना, वो ड्रिप लगती है उसमें एक छोटी सी देखना नॉब होती है, वो उससे कंट्रोल करती है कि जो है कितना फ्लूइड का सप्लाई, किस रेट से फ्लूइड सप्लाई होना चाहिए, वो उसको मेंटेन करती है। And that is what that knob is. This monetary policy, वो जो नॉब है वो क्या है? monetary policy है। और वो नर्स कौन है? वो नर्स हमारे आरबीआई है। अब आरबीआई को ये देखना है कि किसी भी पॉइंट पे ना तो बहुत ज्यादा मनी सप्लाई हो जाए वरना महंगाई हो जाएगी, INFLATION लोगों के पास बहुत ज्यादा आ जाएगा, ना इतना पैसा कम हो जाए, इतनी इतनी जो है महंगाई या इतना रेट ऑफ INFLATION कम हो जाए कि जो प्रोड्यूसर है वो डिस्करेज होना शुरू हो जाए। तो हमें दोनों चीजें नहीं चाहिए, हमें एक मिडवे चाहिए, हमें एक ऑप्टिमम लेवल चाहिए, हमें एक मॉडरेट लेवल चाहिए, which is actually required, which is actually required for economic growth. आर्थिक विकास के लिए थोड़ा सा मुद्रा स्फीति होना जरूरी है। और ये कहाँ से पता चलता है, ये कौन कंट्रोल कर रहा है? वो जो नॉब मैंने आपको बताई, वो जो आपको रेगुलेटर बताया, वो कौन है? वो ये monetary policy है। और उसको कंट्रोल कौन कर रहा है? उसको कंट्रोल कर रहा है आरबीआई। क्या होती है monetary policy? <clears throat> तो पहली चीज, अब एक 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 सिंपल सी चीज समझो भैया, आपकी जेब में पैसा है, आपकी जेब में वॉलेट है, आपके घर का एक वॉलेट है, बिल्कुल है, मतलब घर का एक पूल होगा। आपका घर का जो फैमिली इनकम है उसके दो एस्पेक्ट हैं, या अभी की अगर मैं बात करूं, आपकी जेब में जो वॉलेट है उसके अंदर जो पैसा है, कोई बोल देगा सर की नज़र उस पैसे पे नहीं, वो जो पैसा है उस पैसे के दो एस्पेक्ट हैं। पहला कि वो पैसा आया कहाँ से और वो खर्च कहाँ होगा। पहला एस्पेक्ट या पहला इज लेट्स से कि आपके पास वो पैसा आया कहाँ से और वो खर्च कहाँ होगा, दूसरा आपके पास कितना पैसा है। One thing, how much money you have, how much money you have, that is how much quantity of money is in your wallet right now, that is your one aspect. Another aspect is from where it has come and how you will, what is your earning pattern, what is your spending pattern. ये दो एस्पेक्ट हैं। पहला जो एस्पेक्ट है which is how much money you have, आपके वॉलेट में इस समय कितना पैसा है, दैट इज monetary policy. ये कौन तय करता है? ये आरबीआई तय करता है। तो अगर अभी आप अर्निंग नहीं हो और आप अपने नो आप आपके पेरेंट्स, आपके भाई बहन जो है आपके लिए <coughs> मेहनत कर रहे हैं, तो वो आरबीआई है, वो तय करते हैं भैया तुम्हें इतना पैसा मिलेगा, ज़्यादा पैसा मिल गया तो बिगड़ जाओगे। आरबीआई ज़्यादा पैसा दे दिया इकोनॉमी में तो बिगड़ जाएगी, दैट इज आरबीआई। गिन के मिलता है ना भैया, हम मिडिल क्लास फैमिली के बच्चे जो हैं गिन के पैसा मिलता था, हमें भी गिन के मिलता था। ज़्यादा पैसे देंगे तो बिगड़ जाएगा, कहते हैं ना, तो ज़्यादा सप्लाई हो गया तो बिगड़ जाएगा। ये कौन तय कर रहा है? ये आरबीआई तय कर रहा है कि कितना पैसा देना है। The, at any point, monetary policy determines that at any point of time what is going to be the quantity of money in the economy. It determines what? That at any point of time what is going to be the quantity of money in the economy. और फिर एक डिसीजन है, ये पैसा आया कहाँ से? घर से आया, सैलरी से आया, बिजनेस से आया, प्रॉफिट से आया, खेती किसानी से आया, डाइवर्सिफाइड आया। खर्च कहाँ करोगे? इतना खाने पे खर्च करेंगे, इतना क्लोथिंग पे खर्च करेंगे, इतना पढ़ाई पे खर्च करेंगे, इतना ट्रैवल पे खर्च करेंगे। ये डिसीजन वहां से नहीं आ रहा, ये डिसीजन आपका है। आप हो गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। वो हो जाता है फिस्कल पॉलिसी। एक और पॉलिसी आगे चल के आएगी, फिस्कल पॉलिसी। लेकिन अभी तो अभी हमें क्या देखना है कि किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे इकोनॉमी के अंदर what is the quantity of money, ये कौन तय करेगा? ये आरबीआई तय करेगा। जैसे घर वाले क्या कहते हैं, ज्यादा पैसे मत दो लड़का बिगड़ जाएगा। आरबीआई कहता है ज्यादा पैसे की सप्लाई मत करो, इकोनॉमी बिगड़ जाएगी।
क्यों? अब ये क्यों? क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ, हमें INFLATION को लिमिट करना है, हमें एक एक्सचेंज रेट, जो करेंसी एक्सचेंज रेट है, हमारी करेंसी जो विदेशी मुद्रा में जो कन्वर्ट हो रही है उसको उसको करना है। जॉब क्रिएशन में, क्योंकि अगर प्रोड्यूसर डिस्करेज होना शुरू हो जाएगा तो सबसे पहले क्या करेगा, अगर उसका प्राइस, मैं अगर मेरा प्रोडक्शन यूनिट जो है वो यहाँ फंसा होगा तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं वर्कर्स कम करूँगा, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, ये भी नहीं होने देना है। Fine. Then promoting economic growth, अर्थ अर्थव्यवस्था को या आर्थिक विकास का जो है प्रमोशन, यही तो मेन मोटिव है। तो monetary policy से क्या तय हो रहा है? monetary policy से यह तय हो रहा है कि किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे इकोनॉमी के अंदर मनी सप्लाई कितना होगा। monetary policy कैसी होती है? एक होती है एक्सपेंशनरी monetary policy, एक होती है contractionary monetary policy. Expansionary monetary policy का मतलब होता है कि यहां पर हमें मनी सप्लाई को एक्सपैंड करना है, यानी कि मनी की सप्लाई को बढ़ाना है। पिताजी का दिल बड़ा हो गया, ज्यादा पैसे दे दिए, लड़का जो है पढ़ाई अच्छी कर रहा है, सही परफॉर्मेंस दे रहा है, इसको थोड़ा सा पैसा और दे दो, एक्सपेंशन कर दो, expansionary monetary policy. Contractionary monetary policy, यहां पर मनी सप्लाई क्या कर दिया जाता है, यहां पर मनी सप्लाई कम कर दिया जाता है। क्यों? लड़का जो है इधर उधर की हरकतें ज्यादा कर रहा है, इसका पैसा कम करो पहले तो, बिगड़ने वाली हरकतें कर रहा है, इसका पैसा कम करो, कॉन्ट्रैक्शनरी monetary policy. सिंपल, इससे ज्यादा कुछ याद नहीं रखना है। अब वो रेट ऑफ इंटरेस्ट और वो चीजें अभी देख लेंगे, लेकिन बेसिक यही है। एक्सपेंशनरी monetary policy में दिल बड़ा करके give more money to the economy, and यहां पर जब बिगड़ने लग जाता है तो क्या हो जाता है, तो तुम ज्यादा जो है तुम्हारा दिख रहा है शॉपिंग वॉपिंग ज्यादा हो रही है, इसके पैसे कम करो, इसके पैसे कम कर दिए जाते हैं। ये कौन? इकोनॉमी के। क्यों हमें हमें monetary policy की ज़रूरत क्यों है? सबसे पहले हमें ज़रूरत है इकोनॉमिक इकोनॉमी के अंदर प्राइस स्टेबिलिटी की। हमें ज़रूरत है इस प्राइस को, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होगा प्राइस में, that is also not good for economy. Unstability आती है, लोगों का परचेजिंग पैटर्न बदल जाता है। हमें एक जनरल पैटर्न पता है तो भैया अभी प्याज जो है वो पच्चीस रुपये किलो है और आलू जो है वो पच्चीस रुपये किलो है, ठीक है, आज पच्चीस है, कल पचास हो जाएगा, परसों दस हो जाएगा, इकोनॉमी में हाहाकार मच जाएगा इस चीज़ से। तो इस चीज़ को स्टेबलाइज करना है। जब ये चीज़ स्टेबलाइज होगी तो इकोनॉमिक ग्रोथ स्टेबलाइज होगी, जो आर्थिक विकास है वो स्थिर होगा, वो स्थिरता से जो है ग्रेजुअली हमें उसे ऊपर ले जाना है। जब ये होगा तो हमारा जो एक्सचेंज रेट है, क्योंकि हमारी इकोनॉमी जितनी स्टेबल होगी रुपया उतना इंटरनेशनल मार्केट में मजबूत होगा। रुपए को इंटरनेशनल मार्केट में मजबूत करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत है? हमें प्राइस स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। हमें अपने इकोनॉमिक उसमें क्या करने की ज़रूरत है? स्टेबलाइज करने की ज़रूरत है। फिर बैलेंसिंग सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट। देखो मैंने सेविंग की, उस सेविंग को मैंने बैंक में डाला, बैंक ने उस सेविंग का लोन बनाया, किसको दे दिया? वो लोन दे दिया उन्होंने इंडस्ट्री को। इंडस्ट्री ने उसको क्या कर दिया? इन्वेस्ट कर दिया। इंडस्ट्री की जगह फर्म ले लो, हमने फोर सेक्टर मॉडल पढ़ा था ना। और इकोनॉमी के अंदर इक्विलिब्रियम कब आता है? इकोनॉमी के अंदर इक्विलिब्रियम है जब saving is equals to investment. और सेविंग के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि सारा पैसा बैंकिंग सिस्टम के थ्रू जाए। सारा पैसा कहाँ सेव होगा? बैंक में। बैंक उसे फर्दर जो है इकोनॉमी में इन्वेस्ट करेगा in the form of loans. बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस को लोन दिए जाते हैं, हम उन लोन्स की बात कर रहे हैं। तो ये जो सेविंग और और you know अगर अगर बहुत ज़्यादा महंगाई होगी तो क्या मेरी सेविंग ज़्यादा होगी? नहीं होगी। जब सेविंग ज़्यादा नहीं होगी तो इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं होगा, इकोनॉमी नीचे की तरफ जाने लगी। जब सेविंग ज़्यादा नहीं होगी तो ज़्यादा नहीं होगा, इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि ये तो इक्विलिब्रियम में चल रहे हैं। Then जब ये चीज़ें इन्वेस्टमेंट करेगा, वो इन्वेस्टमेंट करेगा, ये फर्म क्या करेगी? इन्वेस्टमेंट करेगी, इन्वेस्टमेंट करेगी, नया प्लांट लगाएगी, नया प्लांट लगाएगी तो क्या होगा? फ्रॉम मजदूर to supervisor to manager to engineer, सबका क्या होगा? जॉब मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। जब एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा तो ओवरऑल इकोनॉमी में क्या आएगी? Financial stability. This is the objective of monetary policy. और ये सिर्फ एक जगह के रेगुलेशन, जैसे मैंने आपको अभी ग्लूकोज का एग्जाम्पल दिया, आपकी बॉडी में ग्लूकोज कम हो जाएगा तो आप वो नर्स आएगी, नर्स रेगुलेट करेगी। वो सिर्फ ग्लूकोज बढ़ा रही है, बाकी चीज़ें अपने आप होंगी। आपके जो मान लो आपका किडनी फंक्शनिंग नॉर्मल होगा, आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो नॉर्मल होगा, हेडेक कम होगा, डिजीनेस कम होगी, आप एक हेल्दी। तो लेकिन उसने कोई हर चीज़ के लिए अलग अलग उसने वो आपको दवा नहीं दी, ये तुम्हारे किडनी फंक्शन की दवा अलग है, ये जो तुम्हारा सिर दर्द हो रहा है ग्लूकोज लेवल गिरने की वजह से, विजन कमज़ोर हो गया है ग्लूकोज लेवल गिरने की वजह से, बोला ठीक है सिर्फ ग्लूकोज लेवल बढ़ा देते, बाकी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। ऐसे ही monetary policy से एडजस्ट कर लेते, सारी चीज़ें, everything will fall in line. This is the importance of monetary policy. RBI की monetary policy इसलिए इंपॉर्टेंट है। अब ये कर कैसे रहा है, अब ये हो कैसे रहा है? ये हो रहा है इन चीज़ों के जरिए। आरबीआई जो भी, अब आरबीआई के पास दो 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 एस्पेक्ट है। एक कि भैया ये जो क्वांटिटी ऑफ मनी है और सारा सिस्टम जो है सर्कुलेटरी सिस्टम कहाँ है? सर्कुलेटरी सिस्टम है आपकी बैंकिंग सिस्टम, पैसा तो वहीं से फ्लो हो रहा है ना। अब आरबीआई के पास दो एस्पेक्ट हैं। पहला कि भाई साहब बैंकिंग जो है उससे हम रेगुलेट करेंगे कि कितना एम वन कितना करें, एम टू कितना करें, एम थ्री कितना करें, ये हम रेगुलेट करेंगे। और उस तो वो क्या करता है, क्वांटिटी ऑफ मनी को भी, क्वांटिटी ऑफ मनी को मेंटेन करता है, दैट रेगुलेशन। लेकिन उसके अलावा ये सारी चीज़ें वैलिड तब होंगी जब मैं अपने सेविंग को बैंक में रखूंगा। ये तो तभी होगा ना जब मैं बैंक में अपना पैसा रखूंगा। मैं अपने बैंक में पैसा क्यों रखूं? मैं आपसे आज कहूं कि आइए आज से मैं आपके सारे जितने लोग यहाँ देख रहे हैं उनका डिपॉजिट मैं रखने को तैयार हूँ। बोलोगे सर क्या बात कर रहे हो, अब भाग गए तो, जबकि मुझे जान रहे हो, you know, अच्छा sir will be found at PW, then also you will not, you know, आप तैयार नहीं होगे मेरे पास पैसा रखने के लिए। आप बैंक में किसी को नहीं जान रहे हो, लेकिन आप बैंक में अपना पैसा रख देते हो। क्यों? क्योंकि आरबीआई, आपको पता है at the end of the day RBI है जो इस पैसे की हिफाजत करेगा, और ये आरबीआई की जिम्मेदारी है कि इस पैसे, क्योंकि पैसा अलमारी में रखा हुआ पैसा किसी काम का नहीं है इकोनॉमी के लिए, वो आइडल रखा हुआ वो किसी काम नहीं आ रहा। जब तक वो पैसा बैंकिंग सिस्टम में नहीं लाया जाएगा वो पैसा यूजलेस है। तो आर और बैंकिंग सिस्टम में कब आएगा? जब लोगों का भरोसा होगा बैंकिंग के ऊपर। अगर बैंकिंग में फ्रॉड शुरू हो जाएगा, बैंकिंग सिस्टम में क्वालिटी नहीं रहेगी, तो क्या लोग अपना पैसा बैंक में रखेंगे? लोग अपना पैसा कभी बैंक में नहीं रखेंगे। तो आरबीआई को ना सिर्फ ये मेंटेन करना है, ये सारी चीजों को मेंटेन करना है, क्वांटिटी को मेंटेन करना है, आरबीआई को एक हेल्दी बैंकिंग सिस्टम को भी मेंटेन करना है। आरबीआई को एक हेल्दी बैंकिंग सिस्टम को भी मेंटेन करना है। For that they have qualitative tools. Quantitative tools, flow of money, वही हमारा रेगुलेटर है, अलग अलग जोन में है, अलग अलग मोड्स में है, देखेंगे कैसे काम करता है। और क्वालिटेटिव टूल है कि भाई साहब आरबीआई को ये भी देखना है कि लोगों का जो भरोसा है, तभी तो ये सेविंग्स बैंक में आएंगी, लोगों का भरोसा नहीं रहेगा बैंकिंग सिस्टम पे, सेविंग्स नहीं आएंगी। क्वांटिटेटिव टूल्स में क्या क्या है? रिजर्व रेशियो जिसमें है CRR, SLR, open market operation की बात बाद में करेंगे। रेट्स की बात करें तो bank rate, LAF liquidity adjustment facility है, repo rate, reverse repo rate और एमएसएफ। ये बेसिक्स है, because this is our focus batch, तो यहाँ पे हम बेसिक्स की बात करेंगे। सीआरआर, अच्छा इससे पहले मैंने जो बैंक में पैसा जमा किया, मेरा जो डिपॉजिट बैंक में गया, वो बैंक का नहीं है, वो बैंक का नहीं है। वो बैंक चाहे वो फिक्स्ड डिपॉजिट हो, चाहे वो सेविंग अकाउंट में हो, यानी कि चाहे वो टाइम डिपॉजिट हो, चाहे वो डिमांड डिपॉजिट हो, वो बैंक को मुझे वापस करना है। तो वो बैंक के लिए क्या हो गया? लायबिलिटी। वो बैंक के लिए क्या हो गया? वो बैंक के लिए हो गया लायबिलिटी। जो बैंक पैसा लोन में आगे बढ़ा रहा है, बैंक लोन में पैसा आगे बढ़ा रहा है, तो वो जब आगे बढ़ा रहा है तो उस वक्त उस पैसे का कस्टोडियन कौन है? बैंक। तो बैंक की बैलेंस शीट में उस पैसे को जो उसने लोन दिया है, क्योंकि वो बैंक को वापस लेना, वो बैंक का है, वो कभी नहीं कहेगा कि आपका पैसा मैंने उस पर्सन का पैसा जो है कि मैंने डॉक्टर जिया का पैसा जो है उधर दे दिया है तो ये पैसा डॉक्टर जिया का नहीं, बैंक की बैलेंस शीट में पैसा बैंक का है।
एसेट। तो जो भी डिपॉजिट है वो लायबिलिटी है और जो भी लोन है वो बैंक का एसेट है, इसीलिए टर्म आता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट। आगे चल के बात करेंगे इसकी, नॉन परफॉर्मिंग एसेट बैंकिंग में देखेंगे अलग से। नॉन परफॉर्मिंग एसेट मतलब लोन, बैंक की टर्म में एसेट का मतलब होता है लोन। अब एक बैंक के पास है पब्लिक डिपॉजिट, एक बैंक के पास क्या है? पब्लिक डिपॉजिट, जो हमने आपने आम लोगों ने जो है वो पैसा जमा किया हुआ है। लेकिन यहां पर एक चीज होती है जिसको हम कहते हैं इंटर बैंक डिपॉजिट। बैंक क्या करते हैं, मान लीजिए एक बैंक हमारा एसबीआई है, एक आईसीआईसीआई है। अब एसबीआई के पास डिपॉजिट्स ज्यादा आ गए और अभी एसबीआई के पास कोई लोन लेने नहीं आ रहा, यही परेशान, बोले क्या करा जाए। बोले जब तक कोई लोन नहीं लेने आता एक काम करते हैं, हमने सुना आईसीआईसीआई में जो पैसा है, आईसीआईसीआई में नब्बे दिन के फिक्स डिपॉजिट पे जो है इंटरेस्ट मिल रहा, तो आरबी एसबीआई बोलेगा ठीक है ये पैसा हमारे पास रख रहा है, हमें तो इसका इंटरेस्ट देना पड़ेगा लोगों को, एक काम करते हैं ये पैसा उठाते हैं और आईसीआईसीआई आइडल पड़ा है, हमारे किसी काम का नहीं है, हम उठा के उसे क्या कर देते हैं, उसे वहां रख देते हैं। This is called inter bank deposit, this is called inter bank deposit. तो जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो अगर हम टोटल डिपॉजिट्स की बात कर रहे हैं तो वो पब्लिक डिपॉजिट्स भी है और इंटर बैंक डिपॉजिट्स भी। एक बैंक के पास टोटल डिपॉजिट है, उसका पब्लिक डिपॉजिट भी है और इंटर बैंक डिपॉजिट भी। लेकिन जब हम नेट डिपॉजिट्स की बात करते हैं, total demand and time liabilities, that is public deposit plus interbank deposit. लेकिन जब हम you term use करते हैं net time, net demand and time liability, इसका मतलब ये है, लायबिलिटी मतलब व्हाट, डिपॉजिट, लायबिलिटी मतलब डिपॉजिट। तो जब हम बात करते हैं net time demand and time liability की, तब हम इंटर बैंक डिपॉजिट को कंसिडर नहीं करते हैं। जब हम नेट टर्म यूज कर रहे हैं तो हम सिर्फ बैंक के उस डिपॉजिट की बात करेंगे जो कि पब्लिक ने रखा है। हम टोटल उसके पास बैंक ने भी रखा होगा, दूसरे अब जैसे यहाँ आईसीआईसीआई में एसबीआई का भी डिपॉजिट है, आईसीआईसीआई में पब, पब्लिक डिपॉजिट भी है, तो यहाँ पर जब हम कहेंगे टोटल तो हम पब्लिक डिपॉजिट भी इंक्लूड करेंगे और इंटरबैंक डिपॉजिट भी इंक्लूड करेंगे। लेकिन जब हम कहेंगे नेट तो नेट में हम सिर्फ इसको इंक्लूड करेंगे। अब होता क्या है, आपके पास डिपॉजिट्स है, सीआरआर का मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो। सीआरआर का मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो। इसका मतलब ये है रिजर्व है तो किधर जाएगा? रिजर्व बैंक के पास। कैश में क्या टर्म आ रहा है? रिजर्व। किसके पास जाएगा? रिजर्व बैंक के पास। हर बैंक को अपने डिपॉजिट्स का एक हिस्सा जमा करना होता है कहां? As a as a as a security deposit समझ लीजिए। किसके पास? आरबीआई के पास। चाहे तो वो अपने पास रख ले, आरबीआई को इन्फॉर्म कर दे, या वो आरबीआई के वॉल्ट में रख ले, बैंक्स का चॉइस। लेकिन ये किस फॉर्मेट में होगा? कैश के format. As a point of security ये वो अमाउंट है जो बैंक को डिपॉजिट करना पड़ेगा, उसको रखना पड़ेगा। जैसे इस पैसे से मतलब यहाँ जो अभी जो भी generally it is like 3.5% to 4% होता है, ये 4% मान लीजिए अगर है, फॉर ईज ऑफ कैलकुलेशन कर लेते हैं, 4% है, तो ये 4% पैसा मान लो वो जो हज़ार रुपये हमने आरबीआई के पास, आरबीआई ने इनको दिया, या जो हज़ार रुपये मैंने बैंक को डिपॉजिट किया, उसमें से 4 रुपये ये कहाँ जाएंगे? ये 4 रुपये जाएंगे आरबीआई के पास। सिक्योरिटी है, ये सिक्योरिटी है, इसीलिए भरोसा है। मतलब अभी इस स्टेज में सिर्फ सीआरआर की बात करें तो बैंक, सॉरी 40 रुपीज जाएंगे आउट ऑफ 1000। सो बैंक के पास अभी nine thousand nine hundred sixty yes rupees है, सॉरी 996 रुपीज है। ओहो, तो बैंक के पास अभी 996 रुपीज है जिससे वो लोन दे सकता है। वैल्यू ऑफ आर याद है? हाँ, ये वो आर का एक कंपोनेंट है। फिर आता है that the deposit of uh, the, that is the percentage of deposits that the bank have to keep with themselves. एक हिस्सा आरबीआई के पास, एक आपको अपने पास मेंटेन करना पड़ेगा to avoid the situation of bank run. Bank run का मतलब, मान लो हम यहां अभी पढ़ रहे हैं, आपका अकाउंट एसबीआई में है और आपको आके कोई बोले एसबीआई में पैसा खत्म हो गया, आप बोलोगे सर पढ़ाई वढ़ाई बाद में, पहले अपना पैसा देख लें, बैंक में पैसा खत्म हो रहा है, अपना पैसा निकाल लें। और अगर ये खबर ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा? Everyone will start running towards the bank, that is called bank run. अपनी लिक्विडिटी मेंटेन करने के लिए, आपके पास कैश फॉर्मेट, आपके पास एसेट्स मेंटेन करने के लिए आरबीआई ने कहा कि जो भी आपके डिपॉजिट्स हैं उसका आपको एक हिस्सा कहाँ रखना पड़ेगा, अपने पास हमेशा मेंटेन करना पड़ेगा in the form of cash, gold, और सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, और सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक, अब ये हम फाइनेंशियल मार्केट में देखेंगे क्या होता है। बेसिकली एक सर्टिफिकेट होता है डिपॉजिट का कि आपका इतना पैसा है और ये सरकार इशू करती है।
सरकार के बिहाफ पे आरबीआई भी इशू करती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़। हम इसके बाद ये बॉन्ड्स क्या होते हैं, डिबेंचर्स क्या होते हैं, फाइनेंशियल मार्केट क्या है, ये हम अलग वीडियो में देखेंगे। As of now government security एक तरीके का डिपॉजिट सर्टिफिकेट है, जो लोग फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं उनके लिए। जिनको पता है वेरी गुड, जिनको नहीं पता इसको <clears throat> स्टैम्प पेपर होता है वैसे ही कुछ समझ लो। मान लो एक सर्टिफिकेट है, स्टैम्प पेपर में क्या लिखा होता है, एक वैल्यू होती है, मान लो स्टैम्प पेपर की वैल्यू एक लाख रुपए है, लेकिन यहाँ जो गवर्नमेंट ना इसी के जरिए उधार लेती, गवर्नमेंट कहती है आप हमें पैसा दो, बोले गारंटी, बोले ये लो गवर्नमेंट सर्टिफिकेट सिक्योरिटी, क्योंकि गवर्नमेंट बैकिंग है तो हम इसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी कहते हैं। उसके ऊपर उसकी वैल्यू लिखी होती है, उसने कहा जब तक रखोगे तब तक इंटरेस्ट मिलेगा, वैल्यूएबल है, बहुत वैल्यूएबल है। फाइनेंशियल मार्केट की सबसे वैल्यूएबल चीज़ों में से एक <clears throat> एक्सक्यूज मी, फाइनेंशियल मार्केट की सबसे वैल्यूएबल चीज़ों में से एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ये ध्यान रखना। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज तो उनको अपने अलग अलग लेवल पे मेंटेन करना पड़ेगा। एक चीज़ ध्यान रखना कि ये जो सीआरआर है, मतलब ये जो पैसा आरबीआई के पास रखा हुआ है, इस पैसे के ऊपर आरबीआई कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करता बैंक को। RBI does not pay any interest to bank on this. यहां पर क्या बैंक को कुछ फायदा है? हाँ, इस पे थोड़ा बहुत इंटरेस्ट इस पे मिल जाता है, गोल्ड की वैल्यू पे थोड़ा बहुत वो बेनिफिट ले लेते हैं। तो ये अलग-अलग फॉर्मेट में होगा, लेकिन ये अपने पास मेंटेन करना है। सीआरआर, कैश रिजर्व, जब कैश में रिजर्व आ गया तो कहां जाएगा? रिजर्व बैंक के पास। फाइन। बैंक रेट, अब एक तो ये दो तरीके हो गए, ठीक है। अभी आई विल टेल यू कि कैसे इसको रेगुलेट किया जाता है। मान लो तो हाँ सॉरी एक चीज़ रह गई, आ, मान लेते हैं ये 18% है, अज्यूमिंग। अभी कोई बोलेगा सर 17.5 है, कोई बोलेगा सर 17 है, कोई बोलेगा 18.5 है, क्योंकि ईज ऑफ कैलकुलेशन था। हमारे, हमारा डिपॉजिट कितना है? हज़ार, तो हमारा 4% चला गया सीआरआर, यानी कि हमारे पास बचा 996। नहीं यार गड़बड़ हो गई, 960 होगा, आई एम वेरी सॉरी, अभी तो गड़बड़ हो गई, 960। तो यहाँ <clears throat> हमारा 4% चला गया तो हमारा बचता है 960। 960 रुपीज़ जो है वो बचेगा कहाँ? इसमें। देन इसको अब हमारा 18% यानी कि टोटल 22%, 22% यानी कि 18% C R R, 18% S L R और 4% सी आर आर जो है वो आप नहीं दे सकते, that you have to keep with yourself. तो 22% of what, of this total deposit that you have, let's say, तो आप इसको नहीं रख सकते और, uh, you know of this you will not give 18% more, 18% of not this, 18% of this. तो टोटल आप यहां पर देखो, आई टेल यू, ये जो हमारा रिजर्व रेशियो है ये वो है, ये जो हमारा रिजर्व रेशियो है ये वो है। यहाँ पर हम इस, इसको ये लोन नहीं दे सकते ना, हमने यहाँ पर दस परसेंट वैल्यू ले ली थी, ये इसको लोन नहीं दे सकते। वैसे ही यहाँ पर हमने दोनों को ऐड कर दिया, इसको, इन दोनों को, यानी कि out of out of one thousand twenty two percent जो है आप एक्सीड नहीं कर सकते, आप उसको एज अ लोन फॉरवर्ड नहीं कर सकते। Means out of hundred minus two hundred that is seven hundred eighty rupees is what is available to you to impart loan. Two hundred twenty rupees आप as a reserve ratio mandatory है आपके लिए रखना, यही वो आर है। तो हमारा आर कितना है, ट्वेंटी टू, तो आप मनी मल्टीप्लायर कैलकुलेट कर सकते हैं। हमारा आर कितना है, ट्वेंटी टू, आप मनी मल्टीप्लायर कैलकुलेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं बैंक को अपने ट्रांजैक्शन के। जैसे मुझे लोन की ज़रूरत होगी तो मैं बैंक के पास जाऊंगा। क्या बैंक को भी लोन की ज़रूरत पड़ती है? हाँ, बैंक को भी लोन की ज़रूरत पड़ती है। तो बैंक कहाँ जाएगा? बैंक अपने बड़े बैंक के पास जाएगा, वो आएगा आरबीआई के पास, बोलेगा सर लोन दे दो। आरबीआई बोलेगा ठीक है ले जाओ, बी हैप्पी, डोंट वरी सर। इसकी अब मैं अगर लोन लेने जाऊंगा तो बैंक बोलेगा भैया कुछ रखो, कुछ गिरवी रखो तभी तो लोन मिलेगा। बैंक जाएगा आरबीआई के पास, बोलेगा सर लोन, ठीक है सर गिरवी, बोले कुछ कुछ रखने की ज़रूरत नहीं, हम तुम्हें जानते हैं और ये तुम लॉन्ग टर्म के लिए ले जाओ, हम तुम्हें बहुत अच्छे से जानते हैं, तुम्हारा उससे ज़्यादा जो है ना हमारे पास रखा हुआ है, डोंट वरी अबाउट दैट। तो यहाँ क्या है, this are long term loan जो कौन दे रहा है, जो आरबीआई दे रहा है, किसे दे रहा है, बैंक को दे रहा है। क्या को, क्या उस पर कोई कोलेटरल रख रहा है, क्या उस पर कोई सिक्योरिटी रख रहा है? नहीं सर, कोई सिक्योरिटी नहीं रख रहा है। और अगर सिक्योरिटी नहीं रख रहा है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लेगा, ज़्यादा लेगा। तो what is the bank rate? Bank rate is the rate of, you know, bank rate is that rate of interest at which RBI gives loan to commercial banks. RBI gives loan to commercial banks without any collateral, without any collateral, बगैर किसी चीज के वो लेता है। उसके बाद आता है रेपो रेट। रेपो का मतलब होता है रिपर्चेज ऑप्शन।
रेपो का मतलब होता है रिपर्चेज ऑप्शन। अब बैंक क्या बोले, सर इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं और इतना इतना नहीं चाहिए और हमें आप दस लंबे समय के लिए लोन दे रहे हो, हमें इतने लंबे समय के लिए नहीं, हमें तो एक अभी हमारा चौदह दिन का ट्रांजैक्शन है, हम उसको स्क्वायर ऑफ कर दें, हम इस चौदह दिन का ट्रांजैक्शन के लिए हमें पैसा चाहिए। तो आरबीआई कहता है ठीक है, अगर इतना चाहिए तो फिर हमारी टर्म्स एंड कंडीशन मानो, या मैं कुछ लाओ कुछ गिरवी रखने के लिए। सर क्या, सर एक काम करो, तुम्हारे पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है? हाँ हाँ सर है, तुम्हें कितना पैसा चाहिए? सर वो अब बैंक है तो ज़्यादा ही ले लोगा, मान लो सौ करोड़ ले रहा है बैंक, कितना पैसा ले रहा है? सौ करोड़। बैंक ने कहा कि सर हमें सौ करोड़ रुपए की ज़रूरत है, तो एक काम करो तुम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ ले आओ और एक एग्री और ये हमें बेच दो, लेकिन इसके बेचने के साथ साथ इसको खरीदने का भी एक ऑप्शन हम रख लेते हैं कि ये पैसा तुम चौदह दिन के बाद, ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ तुम चौदह दिन के बाद हमसे खरीद लोगे, मान लो एक सौ चार करोड़ रुपए में। तुम सौ करोड़ में रखो, हम तुम्हें कैश दे देते हैं, ये पैसा तुम ले जाओ, अपना यूज़ करो, अपना ट्रांजैक्शन करो, चौदह दिन के बाद आना, इज्जत से इन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को वापस खरीद लेना एक सौ चार करोड़ रुपए। बैंक बोलेगा सर डन गिवन, क्योंकि अभी हमें अपने लोन्स, जैसे आप हाउसिंग लोन लेते हो ना, तो हाउसिंग लोन में आपको कभी भी बैंक पूरा पैसा एक साथ नहीं देगा, बैंक आपको इंस्टॉलमेंट्स में देता है, एक स्टेज पे देगा, फिर कंप्लीशन देखेगा, फिर दूसरे स्टेज पे देगा, फिर तीसरे स्टेज पे। तो बैंक बोलेगा कि अभी तो हमें पैसा देना है, हम बाकी तो हम जनता से वसूल लेंगे चार करोड़, कोई बात नहीं। लेकिन आरबीआई बोलेगा रुको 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 रुको, ये जो तुम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ला रहे हो, it should not be, ये वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज नहीं होनी चाहिए जो तुम्हारे एसएलआर कोटा में रखी हुई है, उसको हाथ नहीं लगाना है। यहां उसके अलावा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है तो ले आओ। बोले हाँ सर ठीक है, हम आपको वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज प्लेस कर देते हैं जो हमारे एसएलआर कोटा में नहीं है, जो हमारे एसएलआर कोटा में नहीं है, हम उसको प्लेज कर देते हैं। वैलिड इनफ। तो ये क्या हुआ, रेपो रेट। रेपो रेट वो रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ जिससे आरबीआई लोन दे रहा है किसे, कमर्शियल बैंक को, against government securities as collateral, but this government security can not be from SLR quota. इसका रेपो रेट को पॉलिसी रेट भी कहते हैं, क्योंकि अब अब जो monetary policy है उसमें सिर्फ यही चेंज हो रहा है, बाकी चीज़ें चेंज, बाकी अकॉर्डिंगली चेंज हो जाती है। फिर आता है रिवर्स रेपो, हर चीज़ रिवर्स हो जाएगी। एक सवाल आएगा कि सर अगर चौदह दिन में इन्होंने नहीं किया, अगर चौदह दिन में इन्होंने अपना वो नहीं किया तो क्या होगा? देयर वो बोलेंगे हम इसको बेच देंगे, वो बाजार में दूसरा बैंक खरीद के ले जाएगा। अब सबसे वैल्यूएबल चीज़ है गवर्नमेंट सिक्योरिटी बैंक के लिए, याद रखिएगा। खैर, रिवर्स रेपो में अब आरबीआई भारत सरकार का भी बैंक है, मान लो भारत सरकार को पेमेंट करना है, कहीं कुछ लोन का है, इंटरेस्ट का है, तो बैंक को पैसे की, आरबीआई को पैसे की ज़रूरत पड़ी, आरबीआई ने बोला तुम्हारा पैसा खाली पड़ा, एक काम करो हमें दे दो। सब चीज़ सब चीज़ जो है वो एग्जैक्ट हो जाएगी। बैंक बोलेगा सर कहाँ से दे दो, बोले हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज दे रहे हैं ना। Everything is same, only the direction is reverse, क्योंकि यहाँ कमर्शियल बैंक किसे लोन दे रहा है, आरबीआई को। कमर्शियल बैंक किसे लोन दे रहा है, आरबीआई को। ये वो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, सारी चीजें सेम एज रेपो रेट है, सिर्फ डायरेक्शन इसमें रिवर्स हो जाता है, डायरेक्शन इसमें रिवर्स हो जाता है। This is everything is same but only direction is opposite, exact opposite of repo rate. This is reverse repo rate. लेकिन अब क्योंकि पॉलिसी रेट तय कौन कर रहा है, ये सब तय कौन कर रहा है, आरबीआई। तो आरबीआई बोलेगा भैया reverse repo rate will be less than repo rate, हम तुमसे, तब आरबीआई बोलेगा हम पागल थोड़ी हैं। अब मान लो आरबीआई से जो है एक ट्रांजैक्शन हुआ, आरबीआई ने बोला ठीक है, आरबीआई ने वही जो है आगे बढ़ा दिया, वही गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। मान लो आरबीआई ने बोला कि ठीक है सेवन डेज का ट्रांजैक्शन कर लेते हैं, एसबीआई गया आरबीआई के पास, उसने कहा सर ट्रांजैक्शन कर लेते हैं, कितना, सात दिन का, फोर्टीन डेज़ का, ठीक है, सॉरी फोर्टीन डेज़ का एक ट्रांजैक्शन कर लेते हैं, फोर्टीन डेज़ बाद हम अपनी सिक्योरिटी वापस ले जाएंगे। आरबीआई ने बोला आओ पैसा कमा लेते हैं। <laughs> आरबीआई ने मान लो एक्सिस बैंक के साथ डील कर ली कि सात दिन में ये तुम पैसा, हमें पैसे की ज़रूरत है, सात दिन के लिए हमें पैसा दो, हम तुम्हें साढ़े तीन परसेंट इंटरेस्ट दे देंगे, जो भी है। रेपो रेट से एक परसेंट कम जो है रिवर्स रेपो रेट होता है। बैंक बोलेगा ठीक है। आरबीआई ने इधर और वही गवर्नमेंट सिक्योरिटीज उधर गिरवी रख दी, इधर इधर पैसा दिया, उस पैसे के अगेंस्ट खुद पैसा लिया, अपना पैसा उतना ही था, इधर से चार परसेंट लिया, उधर जो है तीन परसेंट दिया, एक परसेंट अपने पास रख लिया। सिंपल बैंकिंग है, आरबीआई भी बिजनेस कर रहा है। मान लो किसी बैंक को पैसे की बहुत, अब अब क्या होता है, ये तो नॉर्मल सिचुएशन है सर, बहुत ज़रूरत है पैसे की। आरबीआई के पास बैंक गया, बोले सर बहुत ज़रूरत है पैसे की, बैंक रेट पे ले लो सर, है ही नहीं, रखना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट है और इतना चाहिए भी नहीं, हमें सिर्फ कल के लिए पैसे की ज़रूरत है, एक दिन के लिए पैसा दे दो, सिर्फ कल के लिए ज़रूरत है, एक दिन के लिए पैसा दे दो। तो आरबीआई बोलेगा तो रेपो रेट में ले लो, बोले हमारे पास नहीं है, हमारे पास अभी जो सिक्योरिटी है ना वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी वो सिर्फ एसएलआर कोटा की है, वो तो आप वहाँ लोगे नहीं। तो आरबीआई ने बोला अच्छा ठीक है, एक, एक अरेंजमेंट करते हैं, तुम क्या करो, रेट ऑफ इंटरेस्ट तो हम ज़्यादा लेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट तो हम ज़्यादा लेंगे, लेकिन अब जो हम यू नो आपको एक प्रोविजन देते हैं कि आप अपनी टोटल एसएलआर के वन परसेंट का, जो भी आपके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ रखी हुई हैं उसके वन परसेंट का आप लोन ले लो, एक परसेंट ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। इकोनॉमी में ध्यान रखिएगा, जहाँ पर भी मार्जिनल टर्म आ जाएगा, जहाँ पर भी मार्जिनल टर्म आ जाएगा वहाँ पे कुछ ना कुछ वन का खेल हो रहा होगा। जहाँ पे मार्जिनल आ जाए कोई ना कोई वन का खेल है। तो यहाँ क्या कहा, वन परसेंट दे दो अपनी एस एल आर रख दो एक दिन के लिए, एक, एक परसेंट सिक्योरिटी एक दिन के लिए रखो और एक परसेंट ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन ले जाओ। That is marginal standing facility. Okay, हाँ, तो अब हमारे पास क्या था, हम एक बार वापस जाते हैं उस वाली स्लाइड पे। अब, अब हमारा सी आर आर है, एस एल आर है, बैंक रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, रेपो रेट है, इन सारी चीज़ें हैं, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है। मान लो आरबीआई को सप्लाई बढ़ाना है, तो आरबीआई क्या करेगा, इनको कम कर देगा। आरबीआई बोलेगा बाईस परसेंट रखने की जरूरत नहीं, बीस परसेंट रखो। मतलब अब आरबीआई को मनी सप्लाई बढ़ाना है तो आरबीआई के, आरबीआई क्या करेगा, बैंक से बोलेगा रिजर्व रेशियो को कम कर दो। अब उनके पास दो परसेंट, अब उनके पास जो है वो वैल्यू थोड़ी सी ज़्यादा है, दो परसेंट उनके पास ज़्यादा है लोन देने के लिए, वो तो लोन देंगे, वो क्यों अपने पास रखेंगे, वो तो पैसा लोन में दे देंगे। तो क्या हो गया, वो दो परसेंट से मनी सप्लाई बढ़ जाएगा। आरबीआई को जब करना होगा मनी सप्लाई, दे बहुत ज़्यादा मनी सप्लाई हो गई, पैसा खींचना होगा, तो क्या करेगा, इसे बढ़ा देगा सीआरआर एसएलआर को। सीआरआर एसएलआर को जब बढ़ा देगा तो बैंक को अब ज़्यादा पैसा रखना होगा, तो बैंक क्या कर देगा, लोन महंगा कर देगा और डिपॉजिट को अट्रैक्ट करना शुरू कर देगा। बैंक क्या करेगा, कम कर देगा लोन, लोन जो लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बढ़ा देगा और लोन जो है महंगे कर देगा और डिपॉजिट पे ज़्यादा इंटरेस्ट देगा ताकि लोग ज़्यादा डिपॉजिट करें। बैंक रेट, ये वाले rate is the rate of interest. जब आरबीआई को लोन सस्ता करना होता है, सीधी बात है यार, बैंक अगर साढ़े चार परसेंट पे लोन ले रहा है ना, आपको वो चार परसेंट पे नहीं देगा, बैंक आपको कम से कम साढ़े पाँच परसेंट पे लोन देगा, ज़्यादा ही देगा बल्कि। बैंक को जब खुद कर्जा जो है साढ़े चार परसेंट इंटरेस्ट पे मिल रहा है, वो आपको साढ़े चार पे क्यों देगा, वो आपको उससे ज़्यादा पे देगा। आरबीआई को लगेगा नहीं पैसा ज़्यादा हो रहा है, मनी सप्लाई रोको। एक होता है इससे क्या, एक एक तरीका होता है जो एग्जिस्टिंग मनी सप्लाई है उसको खींच लेना, एक होता है जितनी हो गई हो गई, अब आगे जाने से रोको। तो वो क्या करेगा, यहाँ पर इस साढ़े चार परसेंट को मान लो पाँच परसेंट कर देगा, तो बैंक भी क्या करेगा, आपका लोन को, को जो है वो छः परसेंट कर देगा। This is how it will go on. तो ये फ्लक्चुएट होता रहेगा, ये फ्लक्चुएट होता रहेगा। उसके बाद आता है क्या, Marginal this market stabilization facility, this was introduced in 2004। मान लो <clears throat> ज़्यादा सिक्योर बाजार में जो है लिक्विडिटी ज़्यादा है, बाजार में जो है पैसे की सप्लाई ज़्यादा है, जिसकी वजह से अनस्टेबिलिटी आ रही है, तो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई उसको कहेगा कि भाई साहब हम शॉर्ट डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ ला रहे हैं, आप खरीद लो। लोग बोलेंगे ठीक है, हमारा पैसा तो आप, हमारे पास पैसा ज़्यादा है, किसी काम का नहीं है, इंटरेस्ट आपसे हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ खरीद लेते हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हाथों हाथ बिकती है, क्यों? क्योंकि वो एक सेफ इंस्ट्रूमेंट है इन्वेस्ट करने का। तो आरबीआई जो है इससे कैश मोबिलाइज कर रहा था। क्वालिटेटिव टूल की अगर हम बात करें तो क्रेडिट रैशनिंग है, कितना लोन, जैसे आप कहोगे आज जैसे पीएसएल है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में क्या है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में <clears throat> कि 40% जो है आपका लोन वो प्रायोरिटी सेक्टर को जाना चाहिए, क्रेडिट रैशनिंग उसके बाहर नहीं जा सकता, मतलब उससे उससे आपको मिनिमम इतना देना ही पड़ेगा। मार्जिन रिक्वायरमेंट से आप कभी भी लोन लेने जाओगे, कार लोन लोगे, हाउसिंग लोन लोगे, कुछ पैसा आपको देना पड़ता है, मतलब आपको कुछ मार्जिन मनी रखना होता है। उसके अलावा मॉरल सुएशन, मान लीजिए कोई बैंक जो है, कमर्शियल बैंक जो है वो आरबीआई की पॉलिसीज़ को फॉलो नहीं कर रहा है, उसकी उन चीज़ों को नहीं मान रहा है, तो वो क्या करेगा, वो बोलेगा भाई साहब, पहले वो समझाएगा, पहले वार्निंग देगा, एक मॉरल सुएशन, देखो समझ जाओ, अच्छे से रह लो, पॉलिसी फॉलो कर लो, रूल्स फॉलो कर लो, नहीं करोगे तो हम एक्शन लेंगे। और उसके बाद भी नहीं लेगा, नहीं मानेगा, तो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई उसके ऊपर डायरेक्ट एक्शन लेगा। आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई उसके ऊपर डायरेक्ट एक्शन लेगा। तो this is what, this is all about monetary policy. इसके और एस्पेक्ट्स हैं, that is monetary policy. Last चीज़ जो है हमारे यहाँ, अब ये contractionary expansionary monetary policy we have done. Monetary policy committee क्या है, पहले, अब 2016 के बाद आरबीआई एक्ट में अमेंडमेंट हुआ और एक कमेटी बना दी गई छह लोगों की, जिसका सिर्फ एक ही काम है, कंट्रोल INFLATION। इसका काम क्या है, कंट्रोल INFLATION। INFLATION की एक रेंज दे दी and that range is, inflation की एक रेंज दे दी and that range is four plus minus two percent. Inflation की एक रेंज दे दी, that is four plus minus two percent. कि आपको ये कमेटी बनेगी जिसमें RBI governor ex officio chairman होंगे, डेप्यूटी गवर्नर होंगे in charge of the monetary policy, जो भी आरबीआई में डेप्यूटी गवर्नर होंगे जो कि monetary policy कमेटी के, monetary policy के इंचार्ज हैं वो। उसके अलावा एक member which is nominated by the RBI central board, और यहाँ पे तीन लोग जो हैं वो भारत सरकार होगी, तो कुल छह लोग होते हैं। जो भी फैसला होगा वो वोटिंग से होगा।
मिनिमम कोरम जो होता है, कोरम मतलब मिनिमम अटेंडेंस कितनी होनी चाहिए, चार होनी चाहिए। और यहाँ पर जो आरबीआई गवर्नर हैं, ये जो आरबीआई गवर्नर हैं, इनके पास कास्टिंग वोट है। कास्टिंग वोट का मतलब ये है कि नॉर्मली इनके पास वोटिंग पावर नहीं है, in case of tie he has the voting power. Casting vote का मतलब होता है normally there is no voting power, but in case of tie, मान लो पाँच मेंबर आए, दो ने इधर वोट कर दिया, दो ने उधर वोट कर दिया, टाई हो गया, डिसीजन लेना। अब आरबीआई गवर्नर के पास वोटिंग पावर है, नॉर्मली उनके पास वोटिंग पावर नहीं है। तो तीन लोग आरबीआई की तरफ से, तीन लोग भारत सरकार की तरफ से। इनको एक टारगेट दे दिया है कि भैया तुम्हें INFLATION जो है दो से छः परसेंट की रेंज में रखना है। अगर आप ये नहीं कर पाओगे लगातार दो क्वार्टर्स तक, तीन क्वार्टर्स तक, तो आपको जवाब देना पड़ेगा लिखित में भारत सरकार को कि ऐसा क्यों नहीं है। ये टारगेट जो है दो हज़ार इक्कीस तक था, बाद में इस टारगेट को दो हज़ार छब्बीस तक बढ़ा दिया गया है। पहले ये टारगेट दो हज़ार सोलह में जब बना था दो हज़ार इक्कीस तक था, ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक ये two, two percent, four, four percent plus minus two percent का टारगेट था। Now it has been increase to twenty twenty six. So this was about all money, inflation and monetary policy. अभी हमने इसमें बैंकिंग नहीं देखा है, उसको हम अलग उसमें देखेंगे। INFLATION से रिलेटेड एक, एक, एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ की बात करेंगे। बहुत सारे ऐसे टर्म्स थे जो नहीं थे, लेकिन यहाँ टर्म्स नहीं समझना था, यहाँ कंसेप्ट समझना था। I hope the concept is now clear to you. एक क्लैरिटी बन गई है, एक पिक्चर बन गई है कि बैंकिंग सिस्टम में हो क्या रहा है, ये पैसे का खेल कैसे चल रहा है। इसके और भी पहलू हैं इस खेल के, वो हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखेंगे and we will definitely get selected. हम इसी मोटिव से और इसी टारगेट से आपके साथ जुड़ रहे हैं कि हम आपका सिलेक्शन करवाएं। So all the very best. I'll see you in the next lecture. Till then, have a great time. Stay safe, stay healthy. Thank you so much.